हेलो बच्चों, welcome back to your favourite channel that is Eduhap और मैं Ravesh sir आपका हमारे चैनल पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। और आज हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए जरूरी है उस प्रोसेस को स्टडी करने वाले हैं in this chapter 14, respiration in plants. अभी भले Respiration in Plants लिखा है, लेकिन ये जो प्रोसेस है ये एक फंडामेंटल प्रोसेस है जो हर लिविंग सेल के अंदर होता है ताकि एनर्जी प्रोड्यूस किया जा सके। तो एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस जो एक्चुअल होता है हर लिविंग सेल के अंदर, उसके बारे में इस चैप्टर में डिटेल से बताया। हाँ, with respect to plant of course, लेकिन सिमिलर रिएक्शन, सिमिलर टाइप के प्रोसेस एनिमल सेल्स और फंगल सेल्स में भी होता है, जो हमको आज स्टडी करना है। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। ओके, तो वन शॉट में आज इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन, यस, जिसमें हम लोग देखेंगे कि भाई Respiration होता क्या है, क्योंकि इन द एनिमल फिजियोलॉजी का चैप्टर जो है, okay, breathing and exchange of gases, उसमें हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम देखा कि किस तरह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान होता है। और एनिमल का बॉडी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होने की वजह से ऑक्सीजन लोअर एनिमल्स में तो डायरेक्टली टिश्यू तक पहुंच सकता है, लेकिन हायर एनिमल्स में वाया ब्लड एक सर्कुलेटरी you can say system होना चाहिए, ट्रांसपोर्ट मीडियम होना चाहिए। ओके, लेकिन प्लांट्स में actually the process is little bit more simple. Okay, उसके बाद में थोड़ा सा आपको स्टडी करना है और ये देखेंगे कि एक्चुअल एनर्जी जनरेटिंग प्रोसेस जिसको सेलुलर Respiration कहते हैं, एक्चुअली इस चैप्टर का नाम होना चाहिए था सेलुलर Respiration. ओके, लेकिन चलो इसके चलो पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, उसके बाद में देखते हैं do plant breathe. क्या लगता है आपको, प्लांट सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं? यस, आंसर है भाई yes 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 yes. Okay, लेकिन the structure by which the plant takes oxygen and carbon dioxide are different as compared to animals. Okay, तो कुछ प्लांट तो डायरेक्टली उनके बॉडी सरफेस से ही क्या करते हैं, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सचेंज कर लेते हैं, लेकिन हायर प्लांट्स में देर आर सम स्पेसिफिक एकदम पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसको आप लोग देखेंगे। चलिए फिर जो पहला स्टेप, जो सबसे कॉमन स्टेप होता है, अगर सेल को एनर्जी रिलीज करना है, एनर्जी रिलीज करना है तो ये एक्टिविटी क्या कहते हैं इसको, ग्लाइकोलिसिस, पढ़ा आपने 10th में। ओके, लेकिन इस बार हम लोग बाल की खाल निकालने वाला है क्योंकि हम लोग हर स्टेप को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। ओके, तो ग्लाइकोलिसिस चाहिए। Glycolysis is the common process in all types of respiration. Okay, चलो फिर फर्मेंटेशन क्या होता है ये देखेंगे। तो fermentation is nothing but a type of anaerobic, okay sorry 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 sorry, is a type of anaerobic respiration.
अभी ग्लाइकोलाइसिस को भी हम लोग देख सकते हैं, ये क्यों इंपॉर्टेंट है, अलग से क्यों स्टडी करना है, क्योंकि it is a common pathway, it is a common step for all types of respiration. यानी कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म किसी भी मेथड से Respiration करता है तो उसको सबसे पहले ग्लाइकोलाइसिस करना ही है। ओके, और आपको पता है Respiration के दो टाइप्स होते हैं, okay, anaerobic and aerobic. Okay, aerobic respiration 14.2, uh, fourth topic में पढ़ना है हमको डिटेल में। फिर respiratory balance sheet, what is respiratory balance sheet? Okay, तो एक्चुअली टारगेट क्या होता है, what is the main target? Energy तो रिलीज करना है, उस एनर्जी को रिलीज करना पड़ता है आठ आने का पैसा इस फॉर्म में, एटीपी, एनी टाइम पैसा, एनी टाइम पावर। तो ये मॉलिक्यूल कहां कहां कौन कौन से स्टेप में कितना कितना बनता है और फाइनली नेट गेन कितना होता है एटीपी का, इसको देखना है हमें। ओके, उसको कहते हैं रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट। ओके, फिर एम्फीबॉलिक पाथवे क्या होता है? Respiration को अभी माना जाता है कि वो कैटाबॉलिज्म था। एम्फीबॉलिक पाथवे मतलब बोथ, दोनों एनाबॉलिक प्लस कैटाबॉलिक प्रोसेस, यानी कि एक ऐसा एक्टिविटी जिसमें दोनों टाइप के रिएक्शंस हो रहे हैं भाई, एनाबॉलिक एंड कैटाबॉलिक, या दोनों पाथवेज यू कैन सी या तो ज्वाइन होते हैं, नहीं तो you can see what start होते हैं, तो उसको एम्फीबॉलिक पाथवे कहते हैं। ओके, क्योंकि जनरली ये माना जाता है, देखा जाता है कि रेस्पिरेटरी पाथवे जो है, मेन रेस्पिरेटरी पाथवे, वो हर सेल का मेन रिएक्शन होता है और इसी रिएक्शन में बहुत सारे दूसरे रिएक्शन जुड़ते या नए रिएक्शन स्टार्ट हो जाते हैं। ओके, यानी कि मेन यू कैन सी what आपका हाईवे है, जिससे इसमें या तो यू कैन सी नए गाड़ी आएंगी, नए पाथवे आएंगे, नहीं तो दूसरे यू कैन सी पाथवे क्या है यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। ओके, और लास्ट में आपको एक कंसेप्ट स्टडी करना है रेस्पिरेटरी कोशेंट। तो रेस्पिरेटरी कोशेंट जिसको आर क्यू भी कहते हैं, ये और इसका वैल्यू ये बताता है कि एक सेल क्या यूज कर रहा है एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। अभी एनर्जी प्रोड्यूस करना है तो आपको क्या चाहिए, फ्यूल चाहिए, रिक्वायर फ्यूल, और फ्यूल को जलाने के लिए आपको चाहिए ऑक्सीजन। ओके, तो which fuel a cell uses, और क्या वो ऑक्सीजन यूज करता है कि नहीं यूज करता है आपको मालूम है। अगर एनारोबिक है तो इल्लपो नो ऑक्सीजन, और एरोबिक मतलब यस विद ऑक्सीजन, इंड नार गुरुचलिपो, करेक्ट नो, समझा बच्चों? तो ये सारा आपका नटशेल में आपको सिलेबस बता दिया। अभी हर एक एस्पेक्ट्स को आपको थोड़ा हम लोग टच करेंगे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, भाई Respiration क्या होता है? Respiration सिंपल मतलब ऑफ Respiration अगर देखा जाए तो it is a, okay, it is क्या भाई, ये क्या गड़बड़ कर रहे हो भाई, तो it is a energy releasing process.
In every living cell. ये पार्ट इंपॉर्टेंट है भाई, नहीं तो बोले कि भाई मम्मी खाना बनाने के लिए उसने गैस जला दिया, उससे एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, तो Respiration हो रहा है क्या? नहीं। तो Respiration is the phenomena of energy releasing process जो हर लिविंग सेल के अंदर हो रहा होता है। Okay, living cell, non living cells के अंदर Respiration नहीं होता है। ओके, तो उसके लिए क्या है, बेसिकली क्या हो रहा है आपके नीट और सॉरी <laughs> आपके एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक के हिसाब से, उसके लिए we have to break carbon carbon bonds, carbon carbon bonds. तो कार्बन कार्बन बॉन्ड्स किसके होते हैं? Complex compounds which are organic. तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ब्रेक करना है भाई, क्योंकि आपको मालूम है बॉन्ड्स में एनर्जी होता है, तो अगर आप बॉन्ड को ब्रेक करोगे एनर्जी रिलीज होगा, isn't it? Through oxidation within the cell. देखो सेल के अंदर, सेल के अंदर हो गया इंट्रा सेलुलर, सब टेक्निकल टर्म इंट्रा सेलुलर, सेल के अंदर, जिससे रिलीज होता है कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी, और ये एनर्जी फिर दो फॉर्म में इसको स्टोर किया जाता है, एटीपी के रूप में स्टोर करते हैं और हीट के रूप में रिलीज किया जाता है। तो एटीपी बंदा जो है वो तो यूज हो जाता है बाकी मेटाबॉलिक रिएक्शंस के लिए, बाकी जो रिएक्शंस है जहां पे एनर्जी चाहिए वहां पे एटीपी चला जाता है। ओके, यानी कि Respiration जो है एक प्रकार का चार्जिंग बोल सकते हैं, और थोड़ा सा एनर्जी जो है हीट के रूप में जो रिलीज होता है that maintains the cell temperature, means body temperature. Okay, so अब बात करते हैं व्हाट इज सेलुलर Respiration. वही सिंपल है, ये पूरा रिएक्शन जो सेल के अंदर होता है उसको सेलुलर Respiration कहते हैं। तो it is mechanism of breakdown of food molecule within the cell to release energy and trapping this energy for synthesis of ATP. बस, ओके, सेम चीज, ओके, अंडरस्टूड, अलग तरीके से लिखी गई है। ओके, और फिर इस सारे काम करने के लिए आपको देखो ब्रेक डाउन करना है भाई, फूड मॉलिक्यूल्स को ब्रेक डाउन करना है। यहाँ पे भी लिखा है कि ब्रेक करना है भाई कार्बन कार्बन बॉन्ड और कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स। अब भाई सेल किसको यूज करे, हमें चाहिए भाई fuel. Fuel is a source of energy. अभी सेल कौन सा फ्यूल यूज करता है, कौन सा फ्यूल, सेल के लिए फ्यूल क्या है? यार रोटी दे, हाँ रोटी तो खिलाते हैं, लेकिन रोटी खिलाने के बाद उसके कौन से कंपोनेंट, रोटी में खाली एक कम केमिकल नहीं होते, बहुत सारे केमिकल होते हैं। पेट्रोल पिला दे भाई, हाँ पेट्रोल नहीं चलेगा, मर जाएंगे इंसान, ओके प्लांट भी मर जाएंगे। तो कौन सा मॉलिक्यूल यूज किया जा सकता है? तो इन सारे मॉलिक्यूल्स को जो एक सेल यूज करता है फॉर एनर्जी प्रोडक्शन उसको कहते हैं respiratory substrate. The respiratory substrate are the compounds, they are oxidized during Respiration. यानी कि सेल के पास ऑप्शंस है भाई, सेल के पास ऑप्शंस है। ओके, तो कौन कौन से ऑप्शंस है भाई, कौन कौन से है? तो चार ऑप्शंस है सेल के पास। पहला है जो सबसे कॉमन वो है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स।
तो जनरली जितने भी लिविंग सेल्स है पूरी दुनिया में, ओके, तो सबसे ज्यादा अगर उनको सबसे ज्यादा वो क्या यूज करते हैं, कार्बोहाइड्रेट। दूसरा ऑप्शन क्या है भाई? दूसरा ऑप्शन है लिपिड्स। तीसरा ऑप्शन क्या है? तीसरा ऑप्शन है प्रोटीन्स। और अगर तीनों खत्म हो गए, तीनों खत्म हो गए और अगर उनका क्वांटिटी कम हो गया तो चौथा ऑप्शन होता है अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिक एसिड्स। लेकिन बच्चों ऐसा डायरेक्ट नहीं होता कि कार्बोहाइड्रेट में भी बहुत सारे टाइप्स है, कॉम्प्लेक्स है, सिंपल है, ओके। तो कोई भी प्रोटीन से अगर आपको एनर्जी डिराइव करना है, फैट से, लिपिड मतलब फैट होता है, उससे अगर आपको डिराइव करना है एनर्जी तो डायरेक्ट नहीं होगा। तो कोई भी कार्बोहाइड्रेट है सबसे पहले उससे ग्लूकोज निर्माण करना पड़ेगा। अगर लिपिड है तो लिपिड को आपको फैटी एसिड और ग्लिसरॉल निर्माण करना पड़ेगा। प्रोटीन है तो उसके अमीनो एसिड को यूज करना पड़ेगा, ओके। और एक्चुअली होता क्या है ना, सेल एक समय में, यानी कि अगर जैसे कोई भी सेल लेंगे तो एक टाइम में वो सारे के सारे केमिकल्स को यूज कर रहा है, लेकिन हाँ इसमें सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट, उससे थोड़ा सा कम you can see what lipid, फिर प्रोटीन और ऑर्गेनिक एसिड बहुत कम यूज होता है। हाँ इमरजेंसी हो गया, कार्बोहाइड्रेट खत्म हो गया पूरा, तो फिर लिपिड यूज करना पड़ेगा ज्यादा, और लिपिड और कार्बोहाइड्रेट खत्म हो गया पूरा अगर नहीं है तो फिर सेल अपने आप को बचाने के लिए उसके पास कोई दूसरा यू कैन सी व्हाट है ना ऑप्शन नहीं है, तो फिर वो प्रोटीन को यूज करने लगता है। और प्रोटीन को यूज अगर करेगा सेल तो अल्टीमेटली सेल डिस्ट्रक्शन होने लगता है, because protein actually are use for growth, construction and other metabolic activities, enzymes को भी फिर यू कैन सी जो डिस्ट्रॉय होने लगता है और फिर सेल का डेथ होने लगता है। तो दैट्स वाई कार्बोहाइड्रेट अच्छा तरीके से मिलना चाहिए सेल को, ओके। इसके लिए हर ऑर्गेनिज्म उसके बॉडी में जो स्टोर्ड फूड होता है मेनली या तो कार्बोहाइड्रेट के रूप में होता है नहीं तो फैट के रूप में होता है, because they are the main source of energy, okay. चलिए अब देखते हैं रेस्पिरेशन को अभी थोड़ा सा अभी प्रॉपर डिफाइन करेंगे कि भाई है ना, सिंपल, ज्यादा सिंपल तरीके से डिफाइन करेंगे। तो कैसे डिफाइन करते हैं? तो respiration is defined as an intracellular process of step wise. देखो ये डेफिनेशन, ओके, ये मेरा डेफिनेशन है, दिस इज माय डेफिनेशन, या बोल सकता है कि मैं इस डेफिनेशन को सबसे ज्यादा यू कैन सी व्हाट मानता हूं। तो ये परफेक्ट डेफिनेशन है मेरे हिसाब से कि वो इंट्रासेलुलर प्रोसेस है, मतलब इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर होने वाला प्रोसेस जो स्टेप वाइज होता है, स्टेप वाइज होता है, जिसमें हम लोग ऑक्सीडाइज करते हैं, oxidation of complex organic substances, वही कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, ये कैसे आपका organic acid, to release biologically usable energy in the form of ATP.
और साथ में इधर हीट भी ऑब्टेन होता है। और इस एटीपी को देखो इधर लिख दिया, इसको यूजेबल एनर्जी कहते हैं, क्योंकि सेल में अगर कहीं और दूसरी जगह पे एनर्जी की जरूरत है और वो डायरेक्ट किसी एनर्जी को यूज नहीं कर सकता है, तो वहां पे बेचारे ये अपना आठ आने का पैसा, एनी टाइम पैसा, एनी टाइम पावर जाता है और अपनी एनर्जी को रिलीज कर देता है। ठीक है, तो इसके लिए तो एटीपी फॉर्म करना जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एटीपी फॉर्म हो गया मतलब सेल चार्ज हो गया है। सेल चार्ज हो जाना मतलब एटीपी बन जाना। दूसरा ऑप्शन क्या है? ऑप्शन है एटीपी कुछ पॉइंट पे एटीपी के जगह पे आपका जीटीपी बन जाता है and they are interconvertible. Okay, अब ये सब कैसा होता है वो भी देखेंगे। एटीपी बनाने के लिए क्या बेसिक रिक्वायरमेंट्स है वो हमने फोटोसिंथेसिस चैप्टर में अभी आपने पढ़ चुके होंगे। Okay, so ATP is actually आपका एनर्जी करेंसी कहलाता है, एनर्जी करेंसी। और फिर अगर देखा जाए सबसे ज्यादा कोई भी सेल सबसे ज्यादा जिस मटेरियल को यूज करता है वो है कार्बोहाइड्रेट। और कोई भी कार्बोहाइड्रेट सबसे पहले उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करने पड़ेगा। तो glucose is therefore called as the energy bank. तो देखो ये रिलेशनशिप है, एटीपी को एनर्जी करेंसी कहते हैं क्योंकि ये रेडीली यूजेबल है और उसको स्टोर किया जाता है इन द ग्लूकोज, यानी कि ग्लूकोज की एनर्जी को आपको निकालना है, आपको रिलीज करवाना है कैसे, तो उसके लिए ग्लूकोज को फेंकना है, तोड़ो तोड़ो, लेकिन डायरेक्ट तोड़ोगे तो बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस हो जाएगा और हीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस हो जाएगा। या इतना हीट जनरली, सॉरी, <laughs> इतना एनर्जी प्रोड्यूस होगा कि एटीपी बनेगा ही नहीं या एटीपी कम बनेगा। तो आपको स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि एटीपी बनने के लिए यू कैन सी व्हाट कुछ फिक्स्ड अमाउंट का एनर्जी रिलीज होना चाहिए और कुछ प्रोसेस होनी चाहिए। ओके, चलिए, तो बेसिकली अब देखो Respiration को बेसिकली ओ आइस, ओ आइस, ओ आइस बोलो, ओ आइस, ओ आइस, ऐसा याद रखो। ये ओ आइस में ओ क्या है, आई क्या है, सी क्या है, ई क्या है, देखते। तो ओ का मतलब है इट इज ऑक्सीडेटिव प्रोसेस, क्योंकि इसमें रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट को ऑक्सीडाइज किया जाता है। अभी ऑक्सीडेशन आपको मालूम है क्या मतलब होता है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मतलब होता है या तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, किसी चीज में अगर ऑक्सीजन ऐड करोगे, या आपका रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन, बराबर है, इजंट इट? तो किसी भी मॉलिक्यूल में अगर आप ऑक्सीजन ऐड करते हो या हाइड्रोजन रिमूव करते हो या इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हो तो उसको ऑक्सीडेशन कहते हैं, है ना। और इस प्रोसेस में वो ब्रेकडाउन होता है, मतलब उसका साइज छोटा-छोटा होगा और ये आपको धीरे-धीरे करना है, क्योंकि एक बार में अगर आप ब्रेक करोगे तो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होगा, टेम्परेचर इतना ज्यादा हो गया कि सेल उबल जाएगा। आपको टेम्परेचर भी तो यू कैन सी व्हाट धीरे-धीरे रिलीज करना है, नहीं तो उबल जाएगा। ओके, जैसे घर में जो हम लोग फ्यूज जलाते हैं उससे इतना ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होता है कि नेचुरली टेम्परेचर 300, 400, 600, 800 डिग्री तक चला जाता है। ऐसा चलेगा क्या सेल के अंदर? और सेल देखो इतना टाइनी है, उस सेल के अंदर अगर डायरेक्ट हम लोग क्या करेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे तो बस सेल तो उबल जाएगा, फट जाएगा बेचारा। ओके, Then it is intracellular process, I for intra, क्योंकि वो हर लिविंग सेल के अंदर हो रहा है बच्चों। Then it is a catabolic process, को बेसिक प्रोसेस है ब्रेकडाउन का। मतलब कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को लेते और उसको स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे प्यार से उसको ब्रेक करते हैं, क्योंकि हर स्टेप में थोड़ा थोड़ा एनर्जी रिलीज होता है। और आपको ये बता दूं, एटीपी प्रोड्यूस करने के लिए आपको 7.3, एक एटीपी के लिए 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी की जरूरत पड़ती है। ओके, द लास्ट ई का मतलब क्या है? It is exergonic process, energy releasing process, जो सबसे फंडामेंटल एक ऐसी एक्टिविटी है। अब मैं आपको बताता हूं कि भाई एटीपी फॉर्म करना, क्योंकि मेन टारगेट है एटीपी फॉर्मेशन। एटीपी फॉर्मेशन, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? यस, फोटोसिंथेसिस में आपने पढ़ा है, एटीपी फॉर्मेशन फोटोसिंथेसिस में भी होता है, उसको क्या कहते हैं? फोटोफॉस्फोराइलेशन। क्या बोला मैंने? फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो जो फोटो तो लाइट है, ओके अंडरस्टूड। तो लाइट एनर्जी यूज करके जब एटीपी बनता है ड्यूरिंग द लाइट रिएक्शन, उसको फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं। तो अल्टीमेटली एटीपी फॉर्मेशन का मतलब हो गया फॉस्फोराइलेशन। अभी सेल के अंदर, ओके, जो फोटोसिंथेटिक सेल नहीं होते, ग्रीन सेल नहीं होते, एल्गल सेल नहीं होते, जो लाइट यूज करके एटीपी नहीं बना सकते, वो क्या करेंगे? तो उनके पास भी दो ऑप्शन है। तो टू ऑप्शन, एटीपी फॉर्मेशन के दो ऑप्शन है। तो पहला ऑप्शन है सबस्ट्रेट लेवल, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। तो ये एक, एक स्टेप है, एक तरीका है कि भाई इसमें क्या होता है कि एक मॉलिक्यूल लिया, उसको आप ब्रेक कर रहे हो, ब्रेक कर रहे हो, ब्रेक किया और ब्रेक किया, ब्रेक किया, स्टेप बाय स्टेप। तो किसी ना किसी स्टेप से 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी अगर रिलीज हो गया तो वहां पे एटीपी बन सकता है। अभी एटीपी बनना मतलब क्या कि आपको चाहिए एडीपी। कौन है भाई? छोटा भाई, एटीपी का छोटा भाई एडीपी, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। इसके साथ अगर आप एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को ऐड कर दोगे तो उसके लिए एनर्जी चाहिए कि नहीं? यस। वो एनर्जी कितना लगता है? वो लगता है 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी, इतना। तो अगर किसी भी स्टेप में देखो, सेल में बहुत सारे एजेंसी, पूरा एजेंसी वार्ड आपका उधर सेल के अंदर हजारों रिएक्शंस हो रहे हैं। अगर किसी रिएक्शन के आसपास, ओके, जो स्टेप्स हो रहे हैं उससे अगर 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी रिलीज हुआ, उससे एडीपी आईपी के साथ जुड़ के एटीपी बन जाता है। तो इसको हम लोग चार्जिंग कहते हैं। देखो बचपन में भी आपने पढ़ा है। और फिर ये तो ये हो गया चार्जिंग एटीपी बनना। तो ये अगर डायरेक्ट किसी एक मॉलिक्यूल का कन्वर्जन तो दूसरे मॉलिक्यूल में हो रहा है, तब हो रहा, हो, अगर होता है ऐसा है तो उसको सबस्ट्रेट लेवल कहते हैं। लेकिन एक प्रॉपर तरीके से, ज्यादा सिस्टमैटिक तरीके से जो सबसे ज्यादा एनर्जी होता है वो होता है वाया ऑक्सीडेटिव, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन।
इस प्रोसेस में सबसे ज्यादा you can see what ATP बनता है। इसको टर्मिनल ऑक्सीडेशन भी कहते हैं। और इस प्रोसेस के लिए यूज होता है ऑक्सीजन, एक्चुअल ऑक्सीजन अगर यूज हो रहा है तो उसमें आपका ये प्रोसेस होना चाहिए। और ये होता है वाया, इसके लिए जरूरी है ईटीसी, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की जरूरत पड़ती है। ओके, अभी एटीपी बनने का फायदा क्या है, देखो सेल में बहुत ज्यादा अलग-अलग स्टेप से एनर्जी, जहां जहां पे एक्सेस एनर्जी रिलीज होती है, एक्चुअली वो सारे रिएक्शंस Respiration वाले रिएक्शन से ही रिलेटेड है, वहां पे एटीपी बन जाता है। ओके, अंडरस्टूड। तो ये सबस्ट्रेट लेवल है तो ऑक्सीडेटिव, इसमें सबस्ट्रेट लेवल को कहते हैं डायरेक्ट बनना, और अब वाया ईटीसी मतलब इनडायरेक्ट बनना। ओके, तो एक्चुअली देखो बेसिकली क्या है बच्चों, जो ग्लूकोज है जनरली सारे रिएक्शंस को हम लोग ग्लूकोज से ही स्टार्ट करते हैं क्योंकि ग्लूकोज मेन सोर्स है। तो क्या करना है, ग्लूकोज के हाइड्रोजन ऑक्सीजन को आपको धीरे धीरे निकालना है, क्योंकि कार्बन को आप ब्रेक कर रहे हो, कार्बन, अ, जो आपके बॉन्ड है उसको ब्रेक करना है। जब कार्बन के बॉन्ड को ब्रेक करोगे तो साथ में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन भी तो निकलेगा, तो ये धीरे धीरे करना है। अंडरस्टूड? ओके, और टर्मिनल स्टेप में ऑक्सीजन यूज होता है। ओके, नाउ तो इससे फायदा क्या है, अगर कहीं पे एनर्जी क्या हुआ जनरेट हो गया तो उसे एटीपी बन जाएगा, और फिर अगर सेल में कहीं पे एनर्जी चाहिए तो वहां पे एटीपी जाता है, वो ब्रेक कर लेता है, अपने आप को ब्रेक कर लेता है, रिवर्स रिएक्शन। और जो ब्रेक करता है तो वो 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी रिलीज कर देगा, है ना, मतलब डिस्चार्जिंग, यानी कि forward reaction is charging and backward reaction is what, discharging, discharged. तो इसका मतलब एटीपी सेल में कंटिन्यूअसली यूज होता है तो कंटिन्यूअसली फॉर्म भी करना पड़ेगा, इजंट it? तो that's why this reaction जो है ये आपका सेल में एनर्जी एक्सप्रेशन, इसी को, इसी को, इसी को हम लोग यूज करते हैं term energy expression of the cell, कि एटीपी एनर्जी जनरेट करो, एनर्जी जनरेट हुआ तो एटीपी बनाओ और वो एटीपी वहां पे लेके जाओ जहां पे सेल को एनर्जी की जरूरत है। ओके, और जिस रिएक्शन से एटीपी जनरेट होता है उन सारे रिएक्शंस को Respiration कहते हैं, मतलब ATP generating process. Okay, ATP क्यों? क्योंकि एटीपी को यूज करना ओके सबसे आसान है भाई, और एटीपी को तैयार करने के लिए सबसे कॉमन क्या है? ग्लूकोज है, क्योंकि ग्लूकोज से एनर्जी रिलीज करना सबसे आसान है। ओके, चलिए अभी Respiration के टाइप्स क्या है? तो Respiration के आपके टाइप्स जैसे आपको मालूम है तो उसको पहले समराइज कर देते हैं, क्योंकि हर टाइप को आपको अभी डिटेल में इस चैप्टर में डिटेल में स्टडी करना है। तो कौन सा टाइप है? तो एक और है Respiration जिसको हम लोग कहते हैं एनएरोबिक Respiration।
और दूसरा कहलाता है इसका अपोजिट, जो ज्यादा एफिशिएंट है उसको कहते हैं एरोबिक Respiration। अब ये देखो एरो, एरो मतलब होता है एयर, एरो मतलब एयर, और एयर का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है प्राणवायु, ऑक्सीजन। ओके, हमें ऑक्सीजन चाहिए। तो अगर Respiration में ऑक्सीजन का यूज हो रहा है तो उसे एरोबिक कहते हैं, अगर नहीं जरूरत है, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, तो उसको कहते हैं एनएरोबिक। एन का मतलब होता है नॉट, नहीं चाहिए ऑक्सीजन आपको। ओके, और मजे की बात है Respiration का जितने भी स्टेप्स है बच्चों, बहुत सारे स्टेप्स है। ओके, जो ज्यादा करके स्टेप में, लास्ट स्टेप में एक्चुअली ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है अगर Respiration को कंप्लीट करना है, otherwise most of the steps do not require oxygen. लेकिन वो लास्ट का स्टेप इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो स्टेप हुआ तो मैक्सिमम एनर्जी रिलीज होता है और आपका एटीपी भी सबसे ज्यादा रिलीज होता है। अभी एनारोबिक और एरोबिक में फर्क क्या है भाई? एनारोबिक Respiration देखेंगे तो it is incomplete oxidation. Incomplete oxidation किसका भाई? इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ फूड बोलते हैं फूड, बच्चे बचपन में सुना है फूड। अभी फूड में सबसे इंपॉर्टेंट कौन? ग्लूकोज। यहाँ पे ग्लूकोज को पूरी तरह ब्रेक नहीं करते भाई। एरोबिक क्या होता है कि ग्लूकोज को बेचारे को पूरी तरह ब्रेक करते हैं, तो it is complete oxidation, complete oxidation of what? Glucose. तो ग्लूकोज को पूरी तरह ब्रेक करते हैं। तो इससे क्या होता है? Incomplete oxidation of glucose will release, will release carbon dioxide, साथ में आपका रिलीज होता है आपका फाइनली इथाइल अल्कोहल या आपका लैक्टिक एसिड। वो डिपेंड करता है कि भाई कौन से सेल के अंदर ये प्रोसेस चल रहा है। तो जनरली प्लांट सेल होगा तो आपका इथाइल अल्कोहल बनेगा, एनिमल सेल होगा तो लैक्टिक एसिड। ओके, तो ये सब पॉइंट हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। एरोबिक Respiration में आपका रिलीज होता है, फाइनली रिलीज हो जाता है आपका only carbon dioxide plus water. यानी कि ये देखो अभी ये कैसा है एकदम कि कंप्लीट कंबस्चन, लकड़ी को जला रहे हो, प्रॉपर ऑक्सीजन यूज कर रहे हो तो लकड़ी पूरी तरह जल जाएगी, फाइनली कार्बन डाइऑक्साइड वाटर ही बनेगा। ओके, लेकिन अगर वो ठीक से नहीं बर्न हुआ तो फिर क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ दूसरे पॉइजनस केमिकल्स बनेंगे, हार्मफुल केमिकल्स बनेंगे। तो ethyl alcohol and lactic acid is considered to be harmful और टॉक्सिक ज्यादा अमाउंट में। अल्कोहल, हाँ, दारू, ये वही दारू है, दारू, इथाइल अल्कोहल। इसके लिए आपने देखा होगा फ्रूट, ओके, मीठे फ्रूट जब पक जाते हैं तो उसमें अ-, अजीब गरीब यू कैन से शराब की नशा जैसा आता है, टेस्ट आता है, वो इसकी वजह से होता है। चीकू टू बी प्रिसाइज, चीकू हो गए, ग्रेप्स हो गए, ज्यादा पक जाने की वजह से देखो उसमें अल्कोहल बन जाता है। ओके, देन एटीपी कितना, यहां पे एटीपी खाली मिलता है दो, एरोबिक में एटीपी मिलता है 36 या 38। ओके, ये फर्क है। तो ज्यादा एटीपी बन रहा है तो ये एफिशिएंट है, ये लेस एफिशिएंट है भाई, it is therefore less efficient. उसका कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पे एफिशिएंसी कितना है 2.2%, क्योंकि ग्लूकोज का जितना भी एनर्जी है उसका खाली 2.2% एनर्जी एटीपी में ट्रैप होता है। यहाँ पे efficiency is more, it is more efficient, more efficient, क्योंकि यहाँ पे 40% है, एफिशिएंसी 40% है। वो क्यों? क्योंकि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल में, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल में टोटल एनर्जी होता है 686 कैलोरी। और आप कैलकुलेट करो, देखो यहाँ पे 38 एटीपी बन रहा है और एक एटीपी, 1 एटीपी के पास कितना एनर्जी ट्रैप होता है? होता है 7.3 किलो कैलोरी एनर्जी। ओके, तो आप उससे कैलकुलेट करके देखो, चेक कर सकते हो कि 38 एटीपी कितना टोटल एनर्जी होता है। ओके, और 2 एटीपी कितना एनर्जी होगा, उसको आप 686 के कंपेयर करेंगे तो you will get this value 2.2% और 40%। ओके, तो एनारोबिक Respiration किसमें होता है? ये होता है इन एनारोब्स, एनएरोब्स मतलब जो ऑक्सीजन यूज ही नहीं करते, और इन प्लांट और animal cells in absence of oxygen, अगर ऑक्सीजन उनको नहीं मिला। और एनारोब्स जनरली ज्यादा करके कौन होता है आपके? कुछ बैक्टीरिया एंड फंगस। ओके, फिर aerobic respiration, it occurs in all aerobes, all aerobes. Okay, अब देखते हैं रिएक्शन पार्ट, शॉर्ट में रिएक्शन देखेंगे। तो अगर एरोबिक Respiration हो रहा है और हम लोग ये जो जितना भी रिएक्शन हम लोग स्टडी करने वाले हैं वो ग्लूकोज पॉइंट ऑफ व्यू करने वाले हैं। ग्लूकोज यानी कि ये समझ के चल रहे हैं कि ये देखो, ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो लोग बच्चे अभी यहाँ पे नीट वाले भी हैं उनको ध्यान देना है कि ये जितना भी प्रोसेस हम लोग चैप्टर में स्टडी कर रहे हैं ये, ये कंसिडर करके, अ, कंसिडर <laughs> करके यू कैन सी एज्यूम किया गया है कि सेल जो है वो खाली ग्लूकोज यूज कर रहा है, लेकिन बाद में मालूम है कि नहीं, एक समय पे सेल खाली ग्लूकोज यूज नहीं करता है, दूसरे ऑप्शंस भी है। ओके, अंडरस्टूड। इसके लिए ये जो वैल्यू है 38 एटीपी का, ये वेरिएबल तरीके से तैयार होता है। लेकिन अगर हम लोग खाली ग्लूकोज को ही, यू कैन सी एक सेल को खाली ग्लूकोज ही प्रोवाइड करेंगे तब हाँ, अगर एनारोबिक है तो 2 एटीपी और एरोबिक है तो 36 नहीं तो 38। ओके, तो चलिए अभी ग्लूकोज मॉलिक्यूल अगर लेता हूं C six H twelve O six, तो यहाँ पे हम लोग एरोबिक का देखेंगे। तो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ध्यान देना, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को पूरी तरह ऑक्सीडाइज होने के लिए 6 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल चाहिए और फाइनली रिलीज होगा 6 कार्बन डाइऑक्साइड प्लस 6 वाटर। और ये तभी होगा जब आप माइटोकॉन्ड्रिया में ये प्रोसेस कर रहे होंगे। तो mitochondria is essential for aerobic respiration और तब आपको मिलेगी भाई 38 एटीपी। देखो 36 या 38, तो वो क्यों है 36 क्यों 38 क्यों, ये हम लोग देखने वाले हैं। ओके, ये तो हो गया आपका व्हाट एरोबिक। लेकिन अगर ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के ऑक्सीडाइज हो रहा है, यानी कि सेल को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, और कुछ केस में ऐसा है कि सेल को ऑक्सीजन तो मिल रहा है लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया ही नहीं है, फिर क्या होगा? तब इस ग्लूकोज से देखो दो ऑप्शंस हैं, या तो ग्लूकोज से डायरेक्टली लैक्टिक एसिड बन जाएगा। अभी डायरेक्ट मतलब वो एक सिंगल स्टेप में नहीं, मतलब फाइनली लैक्टिक एसिड बनेगा, या तो फिर बनेगा आपका इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड। अभी कितना बैलेंस करने के लिए ये दो, ये दो, एसिडिक एसिड दो बनता है। ओके, तो ये जनरली मतलब जनरली ज्यादा करके किसी रिएक्शंस में जो होते हैं लिविंग सेल के अंदर, ग्लूकोज अगर पूरी तरह डिकम्पोज हो गया इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन तो फाइनली कार्बन डाइऑक्साइड वाटर रिलीज होता है। ओके, एंड दैट्स व्हाई देखो हमने पढ़ा था ना ब्रीदिंग में कि देखो 6 ऑक्सीजन के पीछे 6 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, जिसके लिए जि-, जब हम सांस लेते हैं तो जितना कार्बन डाइऑक्साइड, ओ, सॉरी, जितना ऑक्सीजन लेते हैं उतना ही कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना पड़ता है। इसके लिए सांस लेना, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन का जो ये आपका रेट है, ओके, जो स्पीड है उससे में हम लोग ज्यादा ऐसा नहीं करते हैं या ऐसा नहीं करते हैं। ओके, लेकिन अगर ऑक्सीजन नहीं है, there is no oxygen, the glucose will get converted to either lactic acid और it will get converted to ethyl alcohol और कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये किसमें होता है, एक चार्ट से मैं आपको समझाऊँगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, देखो ये जो प्रोसेस अभी देखा हमने, सिंपल देखा, आप देखते हैं एक ड्राइंग मैंने मतलब चार्ट पहले से बना लिया, उसी को आंसर करेंगे कि पूरा रेस्पिरेशन का ओवरऑल प्रोसेस एक बोल सकती है समरी जैसे ही कर लेंगे हम लोग। ओके चलो, तो ओवरऑल प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन में देखो सबसे मेन सोर्स जो है वो है आपका कार्बोहाइड्रेट, जो मेन सोर्स कहलाता है। और एक सेल, एक गिवन सेल जनरली जितना भी एनर्जी उसको चाहिए 65 से 80% वो कार्बोहाइड्रेट से ऑब्टेन करता है। फिर ऑप्शन है प्रोटीन भी यूज करेगा लेकिन 5 टू 10% ही, और वो लास्ट सोर्स है, लास्ट मतलब सब कुछ खत्म हो गया भाई, कार्बोहाइड्रेट खत्म, प्रोटीन अपना फैट खत्म, और फैट रिच सोर्स है, उसका कारण है कि फैट से एक्चुअली पर ग्राम ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होता है, इसके लिए उसको रिच सोर्स कहते हैं। लेकिन अभी बोलेंगे सर ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होता है तो फिर फैट क्यों नहीं यूज करते? एक्चुअली फैट यूज करने के टाइम पे हीट भी बहुत ज्यादा जनरेट होता है, which can damage the cell. इसके लिए बोलते हैं कि फैट तो जरा है ना, जैसे आप घर में ब्यूटेन गैस जलाते हैं, हाइड्रोजन गैस क्यों नहीं देते भाई?
<laughs> हाइड्रोजन गैस होना है, हाइड्रोजन आपको मालूम है उसका कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज्यादा है, इजंट इट? और उसको कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल है, विस्फोट होने का चांस ज्यादा है, इसके लिए घर में है हाइड्रोजन गैस, अरे बाप रे, it will be explosive, हर घर के अंदर फ-, बस सिलेंडर फुटने लगेंगे। ओके, तो ग्लूकोज बेचारा अच्छा है, एलपीजी की तरह है। ओके, अंडरस्टूड। तो अभी देखो, अगर कोई भी कार्बोहाइड्रेट सेल यूज कर रहा है तो सबसे पहले उसको हाइड्रोलाइज किया जाता है, ब्रेक करके ग्लूकोज बनाते हैं। ग्लूकोज 6 कार्बन वाला कंपाउंड है, C six H twelve O six. अब होता क्या देखो, अब ध्यान देना है कि ग्लूकोज को अगर आपको यूज करना है तो सबसे पहले ग्लूकोज को ब्रेक करके, ब्रेक करना है, सबसे पहले ग्लूकोज को ब्रेक करना है, उसको तोड़ना है। तो ग्लूकोज को ब्रेक करके पायरुविक एसिड में कन्वर्ट करते हैं। ये पहला स्टेप है, it is common in all types of respiration. तो ग्लूकोज, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो 6 कार्बन का है वो 2 पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, 3 कार्बन। और इस प्रोसेस में आपका 2 एटीपी यूज होता है और 4 एटीपी प्रोड्यूस होता है। देखो, 2 पैसा दिया 4 पैसा बना, 2 रुपया दिया 4 रुपया मिला। और इसका मतलब है इस प्रोसेस में 2 एटीपी का शुद्ध लाभ, प्रॉफिट, प्रॉफिट हो जाता है आपका 2 एटीपी का। और इसको भी देखो 2 स्टेप में <laughs> डिवाइड किया है। तो ग्लूकोज को सबसे पहले पागल में कन्वर्ट करते हैं, पागल याद है, फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड में कन्वर्ट करते हैं। तो एक ग्लूकोज से 2 पागल बनते हैं, देखो पागल बन गया, ओके, तो उस 2 पागल से फिर पायरुविक एसिड बना दिया जाता है। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं ग्लाइकोलिसिस। तो किसी भी टाइप के रेस्पिरेशन में जब ग्लूकोज यूज किया जाता है तो सबसे पहला काम है कि ग्लूकोज को ब्रेक करना, ग्लाइको ग्लूकोज लाइसिस ब्रेक करना, लाइस मतलब ब्रेक और ग्लूको ब्रेक एंड ग्लूको मतलब ग्लाइको मतलब ग्लूकोज। और इसके भी तो दो को स्टेप है। ग्लूकोज को पहले तैयार करते हैं भाई, ग्लूकोज अगर देखा जाए तो रिलेटिवली स्टेबल है, तो उसको पहले गुस्सा दिलाते हैं, उसके एनर्जी लेवल बढ़ाते हैं। तो ग्लूकोज में एटीपी ऐड करने की वजह से उसका एनर्जी लेवल बढ़ जाता है, फिर वो ब्रेक हो जाता है, इसको कहते हैं प्रिपरेटरी फेज। और फिर पागल जब बनता है तो फिर और ज्यादा एनर्जी रिलीज हो जाता है। वो अपनी एक्स, आपको मालूम है किसी भी चीज को जब आप कैसे एनर्जाइज करोगे वो अपनी एनर्जी को रिलीज कर देता है। यहाँ पे क्या होता है, वो ज्यादा जितना एनर्जी वो यूज करता है पागल बनने में, उससे ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है पायरुविक एसिड बनने में। तो पागल से पायरुविक एसिड बनने में 2 एटीपी की जगह पे 4 एटीपी प्रोड्यूस हो जाता है। तो इसको कहते हैं पे ऑफ, फायदा हो गया, फायदा, फायदा हो गया। अब ये जो प्रोसेस है ना, ये हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे ग्लूकोज से पागल बनने में 5 स्टेप्स है, 5 स्टेप्स, और पागल से पायरुविक एसिड बनने में भी 5 स्टेप्स, तो टोटल देखो 10 स्टेप्स है। धीरे धीरे ओके काम करना है भाई, क्योंकि अगर झटके में हम लोग मॉलिक्यूल्स को कन्वर्ट करेंगे तो ज्यादा एनर्जी भी लगेगा और ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस भी होगा, जिससे हीट बनने का खतरा है, टेम्परेचर बढ़ सकता है बहुत ज्यादा। ओके नाउ फिर अब देखो, अभी इस पायरुविक एसिड के साथ क्या होगा, ध्यान दो, क्या लिखा है अभी, 2 ऑप्शंस, दिस और that, 2 options are there.
तो पहला ऑप्शन देखते हैं कि भाई इस सेल के, ये पूरा सेल समझो, ये ये जो पूरा बोर्ड है ना, ये सेल समझो। अभी सेल को न तो ऑक्सीजन मिल रहा है और न तो माइटोकॉन्ड्रिया है, तब क्या होगा, ये पायरुविक एसिड के साथ फिर या तो इथाइल अल्कोहल बन जाएगा, नहीं तो लैक्टिक एसिड बन जाएगा। बस अभी जो मैंने बताया, यानी कि अगर एक सेल में पायरुविक एसिड बन रहा है, लेकिन पायरुविक एसिड बनने के बाद उस सेल को न तो ऑक्सीजन मिल रहा है, या तो उसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, या दोनों नहीं है, दोनों नहीं है। जैसे देखो अभी लैक्टिक एसिड जनरली किसमें बनता है, बैक्टीरियाज में, जैसे लैक्टोबैसिलस, दूध से दही बनता है कि नहीं भाई, दूध से दही, तो उसके लिए एनारोबिक कंडीशन चाहिए, तो दूध में होता है लैक्टोज। तो यहाँ पे हम लोग अगर लैक्टोज लिखेंगे, यहाँ पे अगर आप लोग लैक्टोज लिखेंगे तो लैक्टोज अगर यूज किया गया तो पहले उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करते हैं, ग्लूकोज से पायरुविक एसिड, उसके बाद में वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और एनिमल सेल के अंदर भी अगर किसी एनिमल सेल के अंदर ऑक्सीजन नहीं गया या उसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, <laughs> सॉरी, एनिमल सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है या उसके ऑक्सीजन नहीं मिला, एग्जाम्पल मसल सेल, मालूम है आपको एनिमल सेल का एग्जाम्पल है मसल सेल्स। आपको ये मालूम है ना, मसल सेल में क्रैम्प हो जाता है, मसल सेल के जब ऑक्सीजन नहीं मिलता है तो क्रैम्प हो जाता है, यही लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है, lactic acid, lactic acid, lactic acid, डिंग टिंग डिंग टिंग। और जब तक मसल में लैक्टिक एसिड रहेगा तब तक मसल क्रैम्प रहते हैं, अकड़े हुए होते हैं। फिर आपको मालूम है RBC, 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 RBC में माइटोकॉन्ड्रिया होता ही नहीं है, ओके, तो उसके अंदर भी यही प्रोसेस होता है। तो आरबीसी एनारोबिक Respiration से अपना एनर्जी प्रोड्यूस करता है, क्योंकि इस प्रोसेस में खाली दो एटीपी बनेगा जो स्टार्टिंग में ही बन गया है, दो एटीपी यहाँ पे बन गया है पहले से। फिर प्लांट सेल और फंगल सेल में क्या होता है कि इथाइल अल्कोहल के साथ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाता है। तो ये ऑप्शन वन है और ये आपका ऑप्शन टू, सॉरी यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा भाई, ठीक है। तो ये, ये हो गया आपका, अगर सेल को ऑक्सीजन या माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है उसके पास और ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया है लेकिन ऑक्सीजन नहीं है, और ऑक्सीजन है लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है, या दोनों नहीं है, तो भाई ये हो जाएगा, ओके। तो याद रखना है, बैक्टीरिया और एनिमल में लैक्टिक एसिड बनता है जनरली, और प्लांट और फंगल सेल में बनता है आपका what, ethyl alcohol के साथ कार्बन डाइऑक्साइड, ओके। और इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं फर्मेंटेशन। क्या कहते हैं? फर्मेंटेशन कहा जाता है। तो फर्मेंटेशन का मतलब होता है पार्शियल डिकम्पोजिशन। ऑर्गेनिक सब्सटेंस को जब आप पार्शियली डिकम्पोज करोगे, generally in absence of oxygen, जिससे एक दूसरे सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस बनते हैं। जैसे आपका देखो लैक्टिक एसिड बन गया, इथाइल अल्कोहल बन गया, वो सिंपल है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स है, तो उसको फर्मेंटेशन कहते हैं। नाउ अब जो मेन है कि भाई माइटोकॉन्ड्रिया है, तो this side पे आपको दिख रहा है माइटोकॉन्ड्रिया, आपने पढ़ा है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है उसका ये आउटर सरफेस, ये इनर सरफेस, इनर सरफेस अंदर की तरफ फोल्ड होता है, जिसको क्रिस्टे कहते हैं। तो अगर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है तो ये चार्ट आप एनालिसिस कर लेना कि पायरुविक एसिड जाता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और फिर पायरुविक एसिड को एसिटिल कोएंजाइम में कन्वर्ट करते हैं, पहले एसिटिल कोएंजाइम ए में, जिसको एसिटिलेशन कहते हैं।
और फिर उससे जो एसिटिल होता है वो एक स्पेशल साइकिल पड़ा है, क्रेब्स साइकिल, क्रेब बाबा की cycle, citric acid cycle, okay, उसमें एंटर करता है। और इस क्रेब्स साइकिल में भी 10 एसिड्स बनते हैं सर्कुलर मैनर में, और हर स्टेप में थोड़ा थोड़ा एनर्जी रिलीज होता है। किस फॉर्म में? हाइड्रोजन को रिमूव किया जाता है, हाइड्रोजन को। ये पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग है जो यहाँ पे नहीं बताऊंगा। तो यहाँ पे कुछ चीजें आपको दिख रही है कि कहीं के भी देखो, आपने देखा है ग्रीन कलर से यहाँ पे मैंने स्टार दिया है, एक यहाँ पे 2 स्टार इधर, 6 स्टार इधर, है ना, और यहाँ पे 2 हैश दिया हुआ है। What is this? ये स्टार और ये हैश क्या है? स्टार का मतलब है NADH2 बन रहा है और हैश मतलब फाड़ हतु बन रहा है। तो ये नाड और फाड़ ये क्या करते हैं? हाइड्रोजन को चुरा लेते हैं, चुरा के दिल तेरा, ऐसा गाना है, ओके। और इस हाइड्रोजन को फिर उनको धीरे धीरे हल्लू हल्लू ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कराना है, और उसके लिए जरूरत पड़ती है आपकी ETC, ETS या ETC की जरूरत पड़ती है। तो इंटरेस्टिंग चीज ऐसा है कि ग्लूकोज मॉलिक्यूल को आप स्टेप स्टेप ब्रेक कर रहे हो, उसका कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दिया। देखो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है, यहाँ पे भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलते हैं, ओके, यहाँ पे भी आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। और फिर हाइड्रोजन जो निकलता है ना, हाइड्रोजन उनको कुछ मॉलिक्यूल कैप्चर कर लेते हैं। तो क्या बोलोगे? ऑक्सीजन किधर है? तो हाइड्रोजन जहां जहां से आपने निकाला, देखो यहाँ पे भी निकलता है, ग्लाइकोलिसिस से भी हाइड्रोजन निकलता है, ओके, तो एसिटिलेशन से भी हाइड्रोजन निकलता है, क्रेब्स साइकिल से भी हाइड्रोजन निकलता है, दो तरीके से, ओके। इन हाइड्रोजन को कैप्चर किया जाता है, कैप्चर करने वाले हैं हाइड्रोजन एक्सेप्टर। तो ये दोनों मॉलिक्यूल जो है नाड और फाड़, they are hydrogen acceptors. और ये क्या करते हैं फिर स्टेप बाय स्टेप हाइड्रोजन के एनर्जी को रिलीज करके, हाइड्रोजन के एनर्जी को रिलीज करके हाइड्रोजन को आयनाइज करते हैं और फिर उसको ऑक्सीजन के साथ जोड़ देते हैं और बन जाता है पानी। और ऑक्सीजन जो है वो लास्ट स्टेप में यूज होता है, ओके। और जिस स्टेप में ऑक्सीजन यूज होता है उसी को इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन या सिस्टम कहते हैं। अब देखो अगर स्टेप्स देखेंगे, एरोबिक Respiration सबसे एफिशिएंट है, तो सबसे पहले तो ग्लाइकोलिसिस होगा, फिर एसिटिलेशन होना चाहिए, फिर क्रेब्स साइकिल और टर्मिनल ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन मतलब आपका ETC, ETS। तो ये सारे स्टेप्स हमें इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ना है कि भाई बेसिकली होता क्या है, ओके। तो एक एक करके हर स्टेप्स को हम लोग देखने वाले हैं, ओके। तो अभी हमने एक समराइजेशन कर लिया है इस पूरे प्रोसेस को, और हर स्टेप को, ये सारे स्टेप्स हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखेंगे और फिर ये दोनों प्रोसेस को भी देखेंगे कि भाई ये दोनों प्रोसेस एक्चुअली होता क्या है, ओके। एक चीज याद रखना, ग्लूकोज मॉलिक्यूल को ब्रेक करना है, छोटा छोटा करना है उसको, और इस प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड, किसी स्टेप से कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा और किसी स्टेप से हाइड्रोजन निकल जाएगा, है ना, इजंट it. तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया, उसको तो बोल दो भाग यहाँ से, तो हाइड्रोजन है उसको आपको ऑक्सीजन के साथ जोड़ना है, क्योंकि हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ जोड़ेंगे तो ये जाके एनर्जी रिलीज होता है। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। लेकिन डायरेक्ट जोड़ोगे ऑक्सीजन के साथ तो, तो विस्फोट हो जाएगा। No, hydrogen and oxygen they very dangerous, you can see elements. Direct जोड़ोगे तो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होगा। तो धीरे धीरे क्या है, एनर्जी लेवल को कम करके जोड़ा जाता है। तो क्या किया जाता है बेसिकली, हाइड्रोजन को आयनाइज करते हैं तो हाइड्रोजन आयन बनता है, ऑक्सीजन को वो इलेक्ट्रॉन देते हैं तो ऑक्सीजन आयन होता है, तभी जाके आपका क्या बनेगा, वाटर बनेगा। तो दो हाइड्रोजन के पीछे एक ऑक्सीजन लगता है। तो यही होता है टर्मिनल ऑक्सीडेशन। ओके, चलिए अब देखते हैं प्लांट्स ब्रीथ करते हैं कि नहीं, क्योंकि हमको ये रेस्पिरेशन चैप्टर जो पढ़ना है वो है on the basis of plant activity. तो प्लांट रेस्पिरेट करते हैं, यस जरूर करते हैं भाई। तो प्लांट भी ऑक्सीजन लेते हैं और give out carbon dioxide during the time when light is very less, और जब फोटोसिंथेसिस का रेट हो जाता है कम, और ड्यूरिंग नाइट टाइम, तो रात के टाइम पे, ये मैंने आपका इसमें भी बताया था आपका ब्रीदिंग और, अ, एक्सचेंज ऑफ गैसेस वाले चैप्टर में कि प्लांट रात के टाइम पे एकदम एनिमल की तरह बिहेव करते हैं। ओके, और ये एक्सचेंज होता है दो स्ट्रक्चर की वजह से, स्टोमेटा और लेंटिसेल। ये देखो, ये पार्ट मैंने आपका breathing and exchange of gas में एक्सप्लेन किया था, फिर से देख लेते हैं। ये है आपका स्टोमेटा। तो स्टोमेटा आपको मालूम है दिन के टाइम पे ओपन होता है और रात के टाइम पे क्या होता है, क्लोज होता है। तो दिन के टाइम पे देखो, अभी बोलोगे रात के टाइम पे वो क्लोज होता है तो फिर ब्रीदिंग कैसे होगी? ओके, तो ब्रीदिंग होती है फिर लेंटिसेल्स के जरिए। ओके, जो लेंटिसेल्स है, लेंटिसेल्स, ये lenticels, there are small cracks on the surface of the bark of the tree और द स्किन, जो टफ स्किन होता है उसके सरफेस पे क्रैक जैसे यू कैन सी स्लिट्स होते हैं, उसको लेंटिसेल्स कहते हैं। और इसी के थ्रू जो है आपका ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। यस, तो plant also perform gaseous exchange. Okay, तो, तो, <clears throat> तो प्लांट के पास कोई स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं होता है, उनके हर पार्ट के सरफेस में छोटे-छोटे पोर्स होते हैं अलग-अलग टाइप के। जो कॉमन पोर होते हैं वो होते हैं क्यूटिकल, जो सरफेस है प्लांट के सरफेस का, उसको क्यूटी से प्रोटेक्ट किया जाता है, इसमें छोटे-छोटे पोर होते हैं। ओके, उससे भी होता है। तो each plant part can take off its own gaseous what requirement. Okay, तो गैस ट्रांसपोर्ट नहीं होता है, तो प्लांट का हर पार्ट जो है, ओके, और प्लांट का जनरली क्या है ना, सरफेस के नीचे जो स्ट्रक्चर्स है वही मेटाबॉलिकली एक्टिव होती है, जो एकदम अंदर पार्ट होते हैं ना तो इनएक्टिव रहते हैं। इसका देखो कोई भी कच्चा फ्रूट देखो, अगर आप उसको कट करोगे ना तो बाहर की तरफ नरम होता है, अंदर की तरफ देखो हार्ड होता है। यू नो, प्लांट का जो इनर पार्ट होता है वो ज्यादा हार्ड होता है क्योंकि वो डेड, ज्यादा करके डेड मटेरियल होता है। खाली सरफेस बाहर का जो स्किन होता है उसी के आसपास सेल्स जो है वो एक्टिव रहते हैं, इसलिए they can exchange, they take, they can actually obtain oxygen carbon dioxide directly. Okay, तो लीव्स जो है वो गैसेस एक्सचेंज करते हैं during photosynthesis and during this oxygen release within the cell. और जो ऑक्सीजन फोटोसिंथेसिस दिन के टाइम पे, जो फोटोसिंथेसिस के टाइम पे ऑक्सीजन रिलीज होता है, ओके, उसमें से थोड़ा वो Respiration के लिए भी यूज करते हैं। इनर सेल मतलब देखो बाहर वाले सेल यहाँ भी इंपॉर्टेंट है, इजंट it. देखो तो ये है आपका प्लांट के बाहर वाले सेल्स। अब ये तो ग्रीन होंगे, ये तो ग्रीन है, लेकिन जो अंदर वाले सेल वो तो नॉन ग्रीन होंगे, करेक्ट नो? तो नॉन ग्रीन है। अरे मैंने कलर क्यों नहीं दिखाया ठीक से? तो बाहर वाले सेल जनरली ग्रीन होते हैं, जैसे देखो फ्रूट वेजिटेबल का आउटर स्किन ग्रीन होता है, अंदर थोड़ी ग्रीन होता है, हाँ कुछ केस में ग्रीन होता है। तो जो ग्रीन सेल्स है वो तो फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, और जो ऑक्सीजन है वो अंदर वाले सेल्स को दे देते हैं ताकि वो भी अपना मेटाबॉलिक एक्टिविटीज करते रहे। ओके, सो तो most living cells have contact with air, skin जो होता है एयर के कॉन्टैक्ट में है, तो इसी से वो क्या करते हैं, गैसेस एक्सचेंज करते हैं। तो इसके लिए उनके पास लेंटिसल्स होता है। ओके, और फिर लीव, स्टेम, रूट्स में जो पैरेन्काइमा सरफेस के जो पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं, ओके, वो भी एक एयर स्पेस क्रिएट कर देते हैं। यानी कि अगर आप लीफ देखोगे, लीफ के सरफेस में, ओके, तो सेल्स के बीच में गैप्स होते हैं। क्या होते हैं? गैप्स। और स्टोमेटा जब ओपन होता है उससे एयर इस स्पेसेस में चले जाता है और उसमें स्टोर हो जाता है, और इसी स्टोर्ड एयर में से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को नेचुरली वो यूटिलाइज करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं फॉर फोटोसिंथेसिस, ऑक्सीजन को यूज करते हैं फॉर Respiration. ओके, चलो अब देखते हैं, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग वो प्रोसेस जो किसी भी Respiration का सबसे fundamental you can see what step है। अब देखो बच्चों, अभी एक बात मैं बता रहा हूं, जितने भी मेटाबॉलिक रिएक्शंस है वो सब स्टेप बाय स्टेप होता है। अगर आपको अभी उसको याद करना है तो सबसे पहले क्या करने का, सबसे पहले सीक्वेंस याद करो कि कौन सा मॉलिक्यूल किसमें कन्वर्ट हो रहा है, ओके, शॉर्ट फॉर्म में। उसके बाद हर स्टेप में क्या कंडीशन है, मतलब क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जा रहा है, आ रहा है, हाइड्रोजन आ रहा है, आ रहा है, करंट वाटर आ रहा है, इसके बाद में। और अगर आपको ये दो चीजें मालूम पड़ गई तो आप इमीडिएटली you can see उसका स्टेप भी लिख सकते हो, क्योंकि अगर आप नीट लेवल पे स्टडी कर रहे हो तो आपको एक्चुअली स्टेप और इवन एंजाइम्स जो है उसके बारे में आपको यू कैन सी व्हाट जानना जरूरी है। ओके, तो आज हम लोग उस पर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे, मेन स्टेप पे ही करेंगे। हाँ, लेकिन मैं दिखा दूंगा, ओके, आपको थोड़ा सा मैं प्रैक्टिस करा लूंगा। ओके, चलो, तो ग्लाइकोलाइसिस को पहला स्टेप कहते हैं Respiration में, जिसमें हेक्सोज शुगर मतलब 6 कार्बन वाला शुगर C six H twelve O six इसको यूज किया जाता है और इसको ब्रेक करते हैं in a series of step wise manner. कितने हैं स्टेप्स टोटल? 10 स्टेप्स, 10 स्टेप्स हैं। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है अभी, तो अपना पूरा फोकस रखो बच्चों। और इससे फाइनली बनता है पायरुविक एसिड। कितने मॉलिक्यूल? 2 मॉलिक्यूल्स।
क्योंकि देखो एक ग्लूकोज जो है वो 6 कार्बन वाला है, पायरुविक एसिड जो है वो है 3 कार्बन वाला। इसके लिए देखो कार्बन का नंबर ध्यान देना, कंफ्यूज मत करना, कार्बन नंबर को हमेशा ब्रैकेट में लिखा जाता है। ओके, सो तो ये टर्म अभी एक ओल्ड टर्म है, इसको अभी रिप्लेस किया है ईएमपी पाथवे से। अभी ईएमपी मतलब क्या? ओके, एनर्जी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, ऐसा भी हो सकते हैं। अरे वाह, एनर्जी मेकिंग प्रोसेस, क्या इसका मतलब ये होता है एनर्जी मेकिंग प्रोसेस? हाँ, एनर्जी तो इधर बनता है, लेकिन ईएमपी पाथवे का मतलब, ये ईएमपी का मतलब एनर्जी मेकिंग प्रोसेस नहीं बच्चों, ये उन 3 साइंटिस्ट पे ये नाम गया है जिन्होंने इस प्रोसेस को पूरा यू कैन सी व्हाट उसका कच्चा <laughs> क्या बोलते हैं, कच्चा चिट्ठा ओपन कर दिया हर स्टेप को। सो ये EMP pathway is given because of the name of 3 scientist जिन्होंने इस प्रोसेस को डिस्क्राइब किया है, Embden, Meyerhof and Parnas. Embden, Meyerhof, Parnas. Okay, जो 1930 में देखो इन्होंने डिस्क्राइब किया था इस प्रोसेस को, 1930। ओके, ऑलमोस्ट 100 साल हो जाएँगे। ओके, इसको साइटोप्लाज्मिक Respiration भी कहते हैं क्योंकि ये पूरा प्रोसेस साइटोप्लाज्म में होता है। और ध्यान दो, इस प्रोसेस के लिए आपको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, तो it is a anaerobic step, anaerobic process, यानी कि किसी भी Respiration का शुरुआत का जो स्टेप है उसमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। एक्चुअली फिर से बोल रहा हूं, ऑक्सीजन लास्ट स्टेप में एरोबिक Respiration में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ईटीसी में यूज होता है। ओके, तो इसको साइटोप्लाज्म Respiration कहते हैं क्योंकि ये साइटोप्लाज्म में होता है। वेरी सिंपल। ओके, तो सब आपको देखो गिव रीजन आ सकता है। चलो, तो, तो ग्लूकोज मॉलिक्यूल को ब्रेक करके पायरुविक एसिड बनेगा, इसको ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। कॉमन स्टेप है in all aerobic and what anaerobic Respiration, cytoplasm में होता है। इसको 10 स्टेप में कंप्लीट करते हैं। देखो इस तरह आप पॉइंट लिख सकते हो। तो ये मैंने आपको इसके लिए बनाया ताकि अगर आपको ग्लाइकोलिसिस पे शॉर्ट नोट आ गया, दिस इज द स्टेप। ओके, और अभी इसके देखो जो 10 स्टेप है उसको कन्वीनियंटली 2 फेजेस में, अब देखो ये फेजेस वगैरह क्यों किया जाता है, ताकि वी कैन अंडरस्टैंड कि एक्चुअली हो क्या रहा है, एनर्जी कहाँ प्रोड्यूस हो रहा है। ओके, तो अंडरस्टैंड, क्योंकि एक यू कैन से आप, अ, मतलब किसी भी स्टेप को डिस्क्राइब करने के लिए आप अगर ऐसे जैसे लिखोगे तो it will become very confusing. तो इसके लिए स्टेप बाय स्टेप करना जरूरी है, है ना, अंडरस्टूड। जैसे अगर आपको चाय बनाना है तो एक, एक अच्छा तरीका है, एक लो भांडा, उसमें डालो पानी, डाल दो नमक, चीनी, चाय पत्ती, दूध, मसाला डालो और रख दो उसको यू कैन सी व्हाट गैस पे, तब भी चाय बन जाएगा। लेकिन वैसा चाय का टेस्ट। और दू-, दूसरा स्टेप होता है, पहले चाय लो, उसमें आप चाय पत्ती डालो, उसको उबालो, उसके उबलने के बाद चीनी डालो, उसको गर्म करो, फिर उसमें चाय, अ, दूध डालो, फिर गर्म करो, फिर मसाला डालो, फिर गर्म करो। सेम क्वांटिटी सेम लिया है पहले भी अभी भी, लेकिन आप देखना दोनों के टेस्ट में जमीन आसमान का फर्क होता है। ओके, सो तो पहला फेज है कि भाई ग्लूकोज को तैयार करना है। ग्लूकोज भाई हमारा क्या ना एनर्जी सोर्स है, फ्यूल है। ओके, अंडरस्टूड। तो शर्मा रहा है तो उसको पहले तैयार कर दे, उसको प्रिपरेटरी फेज या इन्वेस्टमेंट फेज कहते हैं, क्योंकि इस फेज में हमें एटीपी देना पड़ेगा। देखो इस प्रोसेस से फाइनली एटीपी गेन करना है, लेकिन शुरुआत में थोड़ा सा भाई है ना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा पैसा देना पड़ेगा। ओके, और सेकंड फेज में आपको फायदा होता है, वेरी सिंपल। इन्वेस्टमेंट फेज में 280, अभी मैं एकदम समराइज करेंगे तो इन्वेस्टमेंट फेज में 2 एटीपी यूज होता है और पे ऑफ फेज में 4 एटीपी क्या होता है, प्रोड्यूस होता है। तो उसके हिसाब से फायदा हुआ कि नुकसान, टोटल फायदा हुआ कि नुकसान। नेचुरली आप बोलोगे 2 एटीपी मैंने खर्च किया, 200 रुपया समझो, 400 रुपया बन गया, 2 का 4, 2 का 4, 2 का 4, 1 को 2, 1 को 2, ऐसा ही है। इसका मतलब है ये जो प्रोसेस है इससे आपका 2 एटीपी का नेट गेन हुआ है, नेट गेन है ना, फायदा हो गया। ओके, यानी कि देखो इसका मतलब किसी भी Respiration में ग्लाइकोलाइसिस तो होगा, तो 2 एटीपी गारंटीड है, गारंटीड 2 एटीपी बनेगा। ओके, तो अभी देखो, अभी मैं अगर आपको प्रिपेयर एक्सप्लेन बोला है करने के लिए, तो ये यू कैन सी एक्सप्लेनेशन का नोट्स है। ओके, देखो तो प्रिपरेटरी स्टेज जिसमें क्लीवेज होता है, ब्रेकडाउन किया जाता है, तो उसके लिए सबसे पहले ग्लूकोज को एक्टिवेट करते हैं, उसमें 2 phosphate group step by step add करते हैं, मतलब ग्लूकोज का एनर्जी लेवल बढ़ाते हैं, उससे फ्रुक्टोज 1,6 डाइफॉस्फेट बनता है, जिसको मैं शॉर्ट में लिखूंगा एफ वन सिक्स डी पी। अभी मैं एक शॉर्टकट आपको बताऊंगा। फिर अभी वो उसका एनर्जी लेवल बढ़ गया तो वो ब्रेकडाउन हो जाता है into 2 molecules of triose phosphates. एक बनता है आपका पागल और दूसरा बनता है ढैप, पागल ढैप, पागल ढैप, पागल ढैप, याद रखो, पागल ढैप, पागल ढैप, पागल ढैप। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप ढैप को पागल में कन्वर्ट कर देते हो, यानी कि आगे का जो रिएक्शन है, यहां से आगे का रिएक्शन पागल से स्टार्ट होगा। ओके, इसका मतलब है इस स्टेप में फाइनली आप क्या कर रहे हो, ग्लूकोज मॉलिक्यूल को पागल में कन्वर्ट कर रहे हो, पागल। अब ये 3 पागल का मतलब क्या होता है, 3 पागल मतलब 3 पागल नहीं, third position of phosphate, P phosphate, उसका थर्ड पोजीशन है।
अभी सिंथेसिस ऑफ पागल from glucose involve five reaction steps, उसको कहते हैं oxidative and pay off stage, क्योंकि इस स्टेप में हाइड्रोजन को रिमूव किया जाता है। इस स्टेप में हाइड्रोजन यानी कि पहला हाइड्रोजन रिमूव जो होगा वो यहाँ पे होगा। ओके, तो इससे सबसे पहले हाइड्रोजन रिमूव करते हैं और ये हाइड्रोजन कौन लेके जाता है? नाड, नाड। ओके, और साथ में एटीपी जो जनरेट होता है और इसमें पांच स्टेप है जिससे फाइनली पायरुविक एसिड बन जाता है फ्रॉम पागल। तो ये स्टेप्स हम लोग देखेंगे। ओके, तो इसमें आपका इस स्टेप में हाइड्रोजन एक्सेप्ट करने वाला मॉलिक्यूल है एनएडी। अभी ध्यान दो, यहाँ पे एक चीज है तो आप देखते मुझे, नाड जब हाइड्रोजन, एक नाड दो हाइड्रोजन कैप्चर करता है तो उसको अलग अलग बुक में अलग तरीके से लिखा है कि नाड जब हाइड्रोजन को कैप्चर करता है तो आप NADH2 भी लिख सकते हो या इसको NADH plus H plus ऐसा भी लिख सकते हैं। ओके, ये रिप्रेजेंटेशन है, ये एक्चुअल है, यानी कि एक हाइड्रोजन आयनाइज फॉर्म होता है और दूसरा बाइंड रहता है। ओके, और फाइनली ये हाइड्रोजन जो है इसकी एनर्जी को रिलीज करके इस हाइड्रोजन को आपको ऑक्सीजन के साथ क्या है मिलाना है, भाई मिलाना जरूरी है। ओके, तो हाइड्रोजन हमारा I can see what है, ओके, दूल्हा है, उसको ऑक्सीजन के साथ आपकी शादी करानी है। बेचारा हाइड्रोजन देखो कहाँ कहाँ से कहाँ ब्रेक होके रिलीज होके जंगलों से करके ब्रेक करके अल्टीमेटली ऑक्सीजन तक पहुंचेगा। ओके, चलो, तो ये देखो आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है वो स्टेप्स। देखो पहला स्टेप, तो देखो ये पहला स्टेप है, ये सेकंड स्टेप है, ये थर्ड स्टेप, ये फोर्थ स्टेप, ये फिफ्थ स्टेप। फिर आगे की जर्नी जो है यहां से है ना आपका पागल से स्टार्ट होता है। तो ये हो गया सिक्स स्टेप, ये सेवन स्टेप, ये एट स्टेप, ये नाइन स्टेप और ये टेन स्टेप, ऐसा। ओके, तो मैं देखो अभी थोड़ा अलग तरीके से आपको बताऊंगा। ओके, जरा ध्यान देना आप लोग। ओके, तो क्या हो रहा है बेसिकली, तो शॉर्टकट यूज करते हैं मैं। तो सबसे पहले I will write G. G का मतलब होता है ग्लूकोज। देखो ग्लूकोज, तो सबसे पहले मैंने क्या बोला आपको, सबसे पहले आपको स्टेप्स लिखो, सारे स्टेप्स लिखो, कौन किसमें कन्वर्ट हो रहा है। तो ग्लूकोज को सबसे पहले आपको कन्वर्ट करना है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को आप कन्वर्ट कर दोगे फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में। फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में एक और फॉस्फेट, देखो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में फॉस्फेट ऐड हो गया, फिर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में एक और फॉस्फेट ऐड करेंगे तो बनेगा फ्रुक्टोज वन सिक्स डाई फॉस्फेट। और इस स्टेप में ये हो जाएगा ब्रेक, वो ब्रेक हो जाएगा क्योंकि वो अनस्टेबल हो गया है। ब्रेक करके बनता है टू मॉलिक्यूल्स पागल। देखो मैं थ्री जानबूझ के यहां से नहीं लिख रहा हूं क्योंकि कंफ्यूजन होगा, थ्री पागल नहीं लिख रहे। और दूसरा बनता है आपका ढैप, पागल ढैप पागल ढैप पागल ढैप। फिर आगे की जर्नी देखो पागल से होगी क्योंकि ढाप जो है वो भी पागल में कन्वर्ट हो जाता है, ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। आगे की जर्नी पागल से होगी, इस पागल से बनाया जाएगा एक सॉरी, तो पागल को कन्वर्ट कर देते हैं इनटू व्हाट? डीपीजीए। पागल को पिला रहे हो डीपीजीए, दो बार पीजीए, डबल पीजीए, डीपीजीए से बनता है आपका व्हाट? 2 पीजीए, 2 पीजीए से बनता है आपका व्हाट? 3 पीजीए। नहीं, इधर गड़बड़ हो गया थोड़ा सा, तो पहले नहीं, पहले आप करोगे इसको 3 पीजीए और बाद में 2 पीजीए। पहले 3 बार पिलाया, बाद में 2 बार पिलाया, फिर PGA, sorry PGA will get converted to पेपा, पेपा में कन्वर्ट होता है और लास्ट में बनता है पा, लास्ट में बन जाता है पा। ओके, तो देखो ये सीक्वेंस है। So glucose is converted to glucose 6 phosphate, fructose 6 phosphate, fructose 1,6 diphosphate, फिर वो ब्रेक होके पागल ढाप में कन्वर्ट होता है और फिर आगे की जर्नी पागल से कन्वर्ट होगी, तो पागल बनता है डीपीजीए, 3 पीजीए, 2 पीजीए, पेपा पा। तो अभी इसका सीक्वेंस मैं शॉर्टकट में बताता हूँ कैसे बनेंगे। G, G six P, F six P, F one six D P, ऐसा याद रखोगे। फिर से बोल रहा हूँ, G, G six P, F six P, F one six D P, ये पहले, फिर पागल ढाप, पागल ढाप, तो ये रखोगे कि दोनों साइड पे पागल ढाप, पागल ढाप, पागल ढाप, फिर DPGA, three PGA, two PGA, पेपापा, DPGA, three PGA, two PGA, पेपापा, DPGA, three PGA, two PGA, पेपापा। Okay, तो ये हो रहा है कन्वर्जन। तो देखो टोटल 10 स्टेप, इसमें जो पहला ग्लूकोज से पा, पागल बनने वाला स्टेप, इसको कहते हैं प्रेपरेटरी फेज, और फिर पागल से जब आप पा बनाते हो तो उसको कहते हैं पे ऑफ फेज। ओके, तो अभी कैसे, अभी इधर शॉर्ट में सब बता रहा हूं मैं। ओके, तो क्या हो रहा है देखो, तो ग्लूकोज से जी सिक्स पी चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एटीपी यूज करूंगा। एटीपी यहाँ पे यूज होगा, एटीपी का अपना पी चला जाएगा इधर और एडीपी मुझे मिल जाएगा वापस। तो फर्स्ट स्टेप में फॉस्फेट ऐड हो रहा है, तो सारे स्टेप्स का लिए बाद में देखते हैं उसको नाम क्या बोलते हैं। फिर ग्लूकोज को, ग्लूकोज को फ्रुक्टोज में कन्वर्ट करते हैं तो आइसोमराइजेशन। फिर फ्रुक्टोज 6 फॉस्फेट में एक और फॉस्फेट जोड़ा जा रहा है, तो दूसरा फॉस्फेट भी कौन देता है, दूसरा फॉस्फेट भी इधर एटीपी देता है, तो यहाँ पे एटीपी दे दिया। अभी फ्रुक्टोज 6 फॉस्फेट इतना ज्यादा you can see what unstable हो जाता है, क्योंकि अभी कार्बन नंबर देखेंगे, ग्लूकोज जो है 6 कार्बन है, जी सिक्स पी भी 6 कार्बन है, फ्रुक्टोज सिक्स पी भी 6 कार्बन है, फ्रुक्टोज वन सिक्स डी पी भी 6 कार्बन है। अभी फ्रुक्टोज वन सिक्स डी पी का एनर्जी लेवल बढ़ गया, क्योंकि किसी भी मॉलिक्यूल में जब फॉस्फेट ऐड होता है उसका एनर्जी लेवल बढ़ जाता है, तो पागल और ढैप बन जाते, स्प्लिट हो जाते हैं। मतलब यहाँ पे होता है क्लीवेज, ब्रेकडाउन।
जिससे अभी आपका बनता है दो मॉलिक्यूल्स। अब ये दो मॉलिक्यूल कौन बनते हैं? या तो दो पागल बनेंगे, दो ढाप बनेंगे, या एक पागल बनेगा एक ढाप बनेगा। तो फाइनली आगे का अल्टीमेटली ऐसा देख सकते हैं कि ग्लूकोज से अगर ये बना दो पागल बने, फिर आगे का जर्नी में दो दो मॉलिक्यूल्स तैयार होते हैं सबके। और ये सारे मॉलिक्यूल्स अभी जो नीचे दिख रहे हैं ये आपके तीन कार्बन वाले कंपाउंड्स हैं सब। तो देखो इस पे बहुत सारे क्वेश्चन, नीट लेवल पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि भाई ग्लाइकोलाइसिस में कितने तीन कार्बन वाले, कितने अपना छह कार्बन वाले कंपाउंड, छह कार्बन वाले तीन बनते हैं, और आपके तीन कार्बन वाले एक दो तीन चार पांच छह सात, सात मॉलिक्यूल्स तैयार होते हैं। ओके नाउ तो फर्स्ट स्टेप में देखो दो एटीपी बन गए ना, यहाँ पे दो एटीपी यूज हुआ है, टू एटीपी यूज हो गया भाई। बोले कि मैंने तो दो रुपया लगाया, अब बोल रहे हो कि प्रॉफिट मिलेगा, कहाँ है प्रॉफिट? यस, उसके लिए पागल को पायरुविक एसिड में कन्वर्ट करना है। तो पागल को पायरुविक एसिड कन्वर्ट में सबसे पहले देखो पागल फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, एक ही फॉस्फेट ग्रुप है, उसमें एक और फॉस्फेट ऐड करते हैं, यहाँ पे एक और फॉस्फेट ऐड करते हैं और ये फॉस्फेट देता है फॉस्फोरिक एसिड, और साथ में यहाँ पे हाइड्रोजन रिमूव किया जाता है। और ये हाइड्रोजन कैप्चर कौन करता है, मैंने बताया आपको, नाड बाबू, नाड बाबू। देखो दो चाहिए तो दो हो जाएगा, दो नाड हतु बन जाता है, और ये दो नाड हतु will be used in the other steps, जहां पे उसको माइटोकॉन्ड्रिया में जाना पड़ेगा, जहां पे उस हाइड्रोजन की फिर मिलन, देखो यहाँ पे हाइड्रोजन रिमूव हो गया कि नहीं, इसी को ऑक्सीडेशन कहते हैं। और ये हाइड्रोजन को फिर फाइनली आप ऑक्सीजन के साथ ओके मिला दोगे। फिर डीपीजीए से थ्री पीजीए बन रहा है, देखो डीपीजीए डाइफॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, दो फॉस्फेट ग्रुप है, तो ये एक ही फॉस्फेट है, इसका मतलब यहां पे आपका एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिमूव होता है और इससे बनता है, अभी दो है तो आपके दो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिलीज होंगे, तो फिर यहाँ पे आपका एडीपी आएगा, दो एडीपी आएगा और दो एटीपी यहाँ पे बन जाएगा, बल्ले बल्ले। तो इस स्टेप में दो एटीपी तैयार हो गया। फिर थ्री पीजीए को टू पीजीए में ये क्या है, आइसोमर बन रहा है, जैसे ग्लूकोज से फ्रुक्टोज बन रहा है, आइसोमर बनेगा, यहाँ पे आइसोमर। फिर फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड से पेपा बनता है, ओके, और फिर पेपा से पायरुविक एसिड बनने के स्टेप में भी दो फॉस्फेट रिलीज होता है, जिससे और दो एडीपी दो एटीपी बना लेते हैं। तो बल्ले बल्ले टोटल एटीपी यहाँ पे बन गया आपका चार एटीपी। लेकिन यस, चार एटीपी का बनना, उसमें आपको ये दो एटीपी माइनस करना पड़ेगा, इसके लिए net gain, okay, net gain, net gain कितना है आपका, नेट गेन है आपका, ओ चार नहीं, दो एटीपी का नेट गेन हो गया। ओके, तो ये दो क्यों आए भाई, क्योंकि शुरुआत के प्रोसेस में दो एटीपी यूज हुआ है और ये चार एटीपी आपका प्रोड्यूस हुआ है। ओके, तो इसके लिए नेट गेन है भाई, शुद्ध लाभ हुआ है दो एटीपी का। ओके, ठीक है, अब ये आपका देखो फिर से बताता हूँ, G G six P, F six P, F one six P, फिर पागल ढाप पागल ढाप पागल ढाप, उसके बाद में D P G A, three P G A, two P G A, पे पप्पा। ऐसा भी आप करोगे then you can see you will remember the sequence. Sequence remember करना, क्योंकि आपको जो मार्क्स मिलेगा सीक्वेंस में मिलेगा, और नीट कर रहे हो तो हर स्टेप आपको मालूम होना चाहिए कौन से स्टेप में क्या हो रहा है। और फिर, अ, नेक्स्ट यू कैन सी उसमें ये भी दिखाएंगे। ओके, हाँ, यहाँ पे आपका जो है आपका यहाँ पे पानी रिमूव करते हैं, पानी को इधर रिमूव करना पड़ता है बच्चों। ओके, चलो ये हो गया आपका ग्लाइकोलाइसिस। चलिए अब देखो, अभी वही जो आपका प्रोसेस है उसको देखते हैं। यहाँ पे एंजाइम का नाम भी हो गया। चलो अभी आपने देख लिया, फिर से देख लें जो देखा है, एक बार देख लो इसको। तो इसको अभी हम लोग ज़्यादा डिटेल में लिखेंगे, इसमें स्टेप का नाम भी लिखा होगा और साथ में यू कैन सी उस स्टेप में कौन सा एंजाइम है, क्योंकि अगर आप नीट लेवल के स्टूडेंट्स हो तो ये जो आपका, अ, स्लाइड होगा वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, चलो तो प्रिपरेटरी फेज, उसको इन्वेस्टमेंट फेज कहते हैं। पांच स्टेप है। ग्लूकोज जो है सबसे उस, पहले उसका होगा फॉस्फोराइलेशन, उसका एनर्जी लेवल बढ़ाएंगे तो बन जाएगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, और इस प्रोसेस में आपको एटीपी देना पड़ेगा, है ना। तो एक एटीपी यहाँ पे यूज होता है। इसके लिए एंजाइम लास्ट में देखो, लास्ट के लाइन में हमने एंजाइम्स के नाम लिखे हैं, फैक्टर्स के नाम लिखे। तो पहला एंजाइम जो चाहिए वो है हेक्सोकाइनेज। ग्लूको, हेक्सो मतलब ग्लूकोज, काइनेज मतलब इसको एक्टिवेट करने वाला, ओके, उसी को पेस मेकर कहते हैं। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट के साथ क्या करना है, ओके, उसको आइसोमर में बनाना है, उसको फ्रुक्टोज में कन्वर्ट करना है, आइसोमराइजेशन पहला वाला फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, और इसके लिए फॉस्फोग्लूको आइसोमर इसकी जरूरत पड़ती है। फिर फॉस्फोराइलेशन टू, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में एक और फॉस्फेट ऐड करेंगे तो वह फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट हो जाएगा। फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज एंजाइम की जरूरत पड़ती है। फिर ब्रेकडाउन होगा, देखो इसका एनर्जी लेवल बढ़ गया है तो आपका फिर ये दो मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होगा, डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट ढैप, इसी को ढैप कहते हैं, di hydrogen acetone phosphate ढैप ढैप, और फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड दैट इज व्हाट, पागल। ये दोनों inter you can see convertible है, ओके। और इसमें से आगे का रिएक्शन अभी तीन फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड से आगे बढ़ेगा, यानी कि फाइनली अभी इधर अगर हम लोग बैलेंसिंग करते हैं, ओके, तो ये देख दो, ये सिक्स कार्बन है, ये भी सिक्स कार्बन है, ये भी सिक्स कार्बन है, ये भी सिक्स कार्बन है, लेकिन ये दोनों मॉलिक्यूल तीन कार्बन वाले हैं, ये तीनों तीन कार्बन वाले हैं, तीन कार्बन वाले हैं, तीन कार्बन वाले, ठीक है बच्चों, समझा। तो ये देखो स्टेप्स, तो पांच स्टेप, इसके नाम और कॉरस्पॉन्डिंग एंजाइम जो है वो यहाँ पे लिखा है, ओके।
चलिए अब इसके बाद में आपको एटीपी चाहिए, pay off phase, profit phase. तो तीन फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड जो तीन कार्बन वाला है, है ना, अभी इसके साथ क्या करेंगे, तो पहले आप इसका हाइड्रोजन निकालो और उसका फॉस्फेट ऐड करो। तो हाइड्रोजन निकाल के वो दे देते हैं नाड के पास, नाड बना देता है नाड धातु। इसके लिए एंजाइम जो है फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड डिहाइड्रोजनेस, और फॉस्फेट कौन देता है, फॉस्फोरिक एसिड, तो बन जाता है वन थ्री डाइफॉस्फोग्लिसरिक एसिड। ये भी तीन कार्बन वाला कंपाउंड है। ओके, फिर डाइफॉस्फोग्लिसरिक एसिड का एनर्जी रिलीज किया जाता है, एटीपी यहाँ पे, पहला एटीपी यहाँ पे जनरेट होता है, फर्स्ट एटीपी। तो दो मॉलिक्यूल है तो दो एडीपी यूज करके दो एटीपी बन जाता है। और फिर आइसोमराइजेशन, सेकंड थर्ड पोजीशन वाला फॉस्फेट उसको सेकंड पोजीशन में ट्रांसफर कर देते हैं। ये भी तीन कार्बन वाले, ये सारे कंपाउंड तीन कार्बन वाले हैं। ओके, और फिर फॉस्फोग्लिसरिक एसिड का पीजीए, टू पीजीए, पीजीए मतलब वो नहीं दारू, तो उसका निकाल देते हैं वाटर और बन जाता है फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड, पेपा। और पेपा से अभी पा बनाना है फॉस्फोरिक एसिड, उसके लिए उसका फॉस्फेट ग्रुप निकाल देते हैं। फिर यहाँ पे सेकंड एटीपी जनरेट होता है, तो दो एटीपी यहाँ पे आएगा और यहाँ पे दो एटीपी बन जाएगा। ओके, तो देखो, तो ये सारे स्टेप जहां जहां पे एटीपी बनता है नीट लेवल पे इन पे ज्यादा क्वेश्चंस पूछा जाता है बच्चों। ओके, तो प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो देखो दोनों फेजेस को अलग-अलग करके अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आप आराम से कैसे किसी भी स्टेप्स को लिख सकते हो। ठीक है, चलिए अब देखते हैं कि भाई ओवरऑल रिएक्शन को कैसे लिखेंगे। तो देखिए आपके लिए ओवरऑल रिएक्शन, एक ग्लूकोज के लिए दो एटीपी, दो आईपी, चार एडीपी, दो एनएडी और फिर दो पायरेट बनता है, दो एडीपी बनता है, चार एटीपी बनता है, दो एनएडी, एक H plus इसके साथ, ये एक साथ है, ये एक साथ है, और दो वाटर मॉलिक्यूल्स रिलीज होते हैं। ओके, अब इसमें से अगर आप एटीपी और एडीपी को क्या करोगे, दोनों साइड पे बैलेंस करोगे, ओके, तब आपका ये रिएक्शन आएगा कि फाइनली एक ग्लूकोज के लिए दो नाड, दो एडीपी, दो आईपी और फिर दो पायरुविक एसिड, दो एनएडीएच2 बनता है और दो एटीपी बनता है। ये दोनों प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। Then अब यहां पे एक चीज याद रखना, फोटोसिंथेसिस आपने पढ़ा है कि वहां पे भी हाइड्रोजन को रिमूव करते हैं। फोटोसिंथेसिस में आप बोलोगे सर गलत तो नहीं लिख रहे हो, फोटोसिंथेसिस में हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करने वाला मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन एक्सेप्टर कौन है, वो है एनएडीपी, और यहां पे है एनएडी, खाली एनएडी। और एनएडी का मतलब क्या होता है, निकोटीनामाइड एडेनिन D dinucleotide, और पी अगर ऐड होगा तो डाई न्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट हो जाएगा बस। ओके, इसके बाद रेस्पिरेशन में नाड, नाड हाइड्रोजन एक्सेप्ट करता है और फोटोसिंथेसिस में नाडप, नाडप कैप्चर करता है हाइड्रोजन को। और इसके लिए आपको एंजाइम्स चाहिए और ये एंजाइम होते हैं किसमें, साइटोप्लाज्मिक, साइटोप्लाज्मिक कैटाबॉलिक एंजाइम्स। फिर अल्टीमेटली ग्लाइकोलाइसिस के एंड में आपको क्या मिलना है, दो एडीपी, दो एनएडीएच, दो पायरुविक एसिड। और एक और चीज, कहीं जहां जहां पे देखो हमने एसिड लिखा है, ओके, जैसे पायरुविक एसिड लिखा है तो टेक्स्ट बुक में या दूसरे जगह पे आप क्या देखोगे उसको पायरुवेट, एट, देखो एट ये साइंटिफिक टर्म हो गया। इसके लिए सिट्रिक एसिड की जगह पे आप सिट्रेट बोल सकते हो, एस्कॉर्बिक एसिड की जगह पे एस्कॉर्बेट बोल सकते हो। ओके, तो ये खाली क्या है, नाम में डिफरेंस है, मतलब एक कॉमन नेम है और एक क्या आपका साइंटिफिक नेम है, उसके हिसाब से लिखा गया है। ओके, तो कंफ्यूज मत होना, पायरुविक एसिड मतलब पायरुवेट, जैसे फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, फॉस्फोग्लिसरेट। ओके, चलिए अब सिग्निफिकेंस क्या है, यस क्या इंपॉर्टेंस है भाई, देख लेते हैं। ग्लाइकोलाइसिस क्या सिग्निफिकेंस है, ये आपका एकदम क्वेश्चन का आंसर। कॉमन फेज है दोनों एरोबिक के लिए, दो पायरुविक एसिड मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होता है, साथ में दो एटीपी बनता है, नेट गेन, नेट गेन, और दो NADH2 बनता है। ओके, फिर ये जो NADH2 है, पायरुविक एसिड और NADH2 को फिर माइटोकॉन्ड्रिया में भेज देते हैं ताकि माइटोकॉन्ड्रिया में होने वाला रिएक्शंस हो, उसमें NADH2 की वजह से अभी देखो ये दोनों NADH2 अगर यूज हो गया उसे फाइनली 6 एटीपी एडिशनल बन सकता है। तो इसकी वजह से अगर हम लोग ग्लाइकोलाइसिस को देखेंगे, दो एटीपी तो गारंटीड है, साथ में अगर NADH2 use हो गया तो 6 एटीपी का एडिशनल बोनस मिलता है। Okay, so it's the only energy yielding process in absence of oxygen. देखो किसी भी स्टेप में ऑक्सीजन के इन्वॉल्व नहीं हो तभी एटीपी बन गया। डिफरेंट इंटरमीडिएट कंपाउंड्स बनते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बोलोगे सर इतने स्टेप्स क्यों चाहिए, क्योंकि सेल में देखो एक मेन रिएक्शन होता है। ये ऐसा है कि अगर आप एक ऐसी सिटी में रहते हो तो हाईवे होता है या आपका रेलवे ट्रैक है, तो मेन ट्रैक होता है ना, तो उससे नेचुरली आपके अगर आपको दूर जाना है तो मेन ट्रैक पे जाओ, वहां से स्टेशन का टिकट निकालो और फिर उसके बाद में जहां पे आपको जाना है वहां पे डाइवर्ट हो सकते हो, या तो आप स्टेशन पे आओगे और फिर मेन ट्रैक से फिर आप नेचुरली, अ, फाइनल स्टेशन पे जाओगे। तो इससे क्या है कि मेन ट्रैक जो है वो बोल सकते हैं ना, वो मेन रिएक्शन है। तो इसी में, इसी से जो भी इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स बनते हैं, जैसे फॉस्फो, अगर सेल को अभी फॉस्फोग्लिसरिक एसिड चाहिए तो वो थोड़ा सा फॉस्फोग्लिसरिक एसिड यूज कर लेता है, है ना। अगर पायरुविक एसिड चाहिए तो थोड़ा सा पायरुविक एसिड यूज कर लेता है किसी दूसरे मेटाबॉलिक रिएक्शंस के लिए। ओके, तो glycolysis the only source of energy production in RBC. मैंने पहले ही बताया आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। आरबीसी को फिर एनर्जी कौन देगा, वो आपका ग्लाइकोलिसिस ही होता है। फिर रीनल मेडुला, किडनी का जो मेडुला रीजन है, फिर ब्रेन के सेल्स और स्पर्म, ये सब ग्लाइकोलिसिस के जरिए ही एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि अगर इन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया यूज किया तो अल्टीमेटली बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च कर देंगे। ओके, चलो अब देखते हैं जो सबसे ज्यादा एफिशिएंट, you can see reaction है, एरोबिक रिएक्शन के पहले एनारोबिक रिएक्शन देखते हैं वो कैसे होता है। इसका भी देखो एक चार्ट्स बना दिया डिटेल में। ओके, कि सेम ग्लूकोज से पहले पागल बनाएंगे, पागल से पायरुविक एसिड बनता है। देखो ग्लूकोज से पागल बन दिया, पागल से पायरुविक एसिड बना। ग्लूकोज से पागल बनता है तो दो एटीपी यूज होता है, यहाँ पे दो एटीपी यूज हो गया, यहाँ पे दो एटीपी यूज हो गया, ये यूज हो गया। और फिर पागल से जब पायरुविक एसिड बनता है तो चार एटीपी गेन होता है, तो इसके लिए टू एटीपी का नेट गेन, ये गेन है, है कि नहीं? तो ये तो आपका कॉमन स्टेप है, इधर दिख रहा है। लेकिन अभी उस पायरुविक एसिड के साथ क्या होगा, ध्यान दो। अभी वो डिपेंड करता है कि ये रिएक्शन किसके अंदर हो रहा है और ग्लूकोज का सोर्स क्या है। तो ग्लूकोज का सोर्स अगर एनिमल सोर्स है जैसे लैक्टोज या ग्लाइकोजन, तो फाइनली लैक्टिक एसिड बन जाएगा। और अगर ग्लूकोज का सोर्स कौन है, सुक्रोज है, स्टार्च है, फ्रुक्टोज है, प्लांट सोर्स है ग्लूकोज का सोर्स, तब आपका इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। ओके, अभी वो भी कैसे, अभी इसको स्टेप, अभी पहले तो हमने शॉर्टकट में बताया था, अभी स्टेप दिखाते हैं। अभी उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है, ये NADH2 important है। यहाँ पे NADH2 कहाँ पे यूज हो जाता है, देखो तो पायरुविक एसिड जो है अगर प्लांट सेल या फंगल सेल के अंदर ये हो रहा है तो पायरुविक एसिड में से सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देते हैं और बन जाता है एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड बनता है। इस प्रोसेस को देखो, कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दिया, कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दिया कि नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड निकालने वाले प्रोसेस को क्या कहेंगे, डीकार्बोक्सिलेशन। फिर एसिटल्डिहाइड, देखो ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक कार्बन कंपाउंड जो पायरुविक एसिड है वो तीन कार्बन का है, उसका आपने कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दिया, मतलब एक कार्बन निकाल दिया तो वो दो कार्बन वाला कंपाउंड बच जाएगा एसिटल्डिहाइड। फिर इस एसिटल्डिहाइड में आप हाइड्रोजन ऐड करना है, हाइड्रोजन ऐड करेंगे तो ही जाके इथाइल अल्कोहल बनेगा। फिर हाइड्रोजन देगा कौन, कौन देगा हाइड्रोजन, ये। तो ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बनने में एनएडी ने जो हाइड्रोजन कैप्चर किया था वही एनएडीएच यहाँ पे आ जाता है, एसिटल्डिहाइड को हाइड्रोजन देता है। देखो यहाँ पे NADH2 आ गया, उसने अपना हाइड्रोजन दे दिया और बन गया इथाइल अल्कोहल। और इसी को कहते हैं अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। तो ये है, तो अगर अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हो रहा है तो ग्लाइकोलिसिस पहला स्टेप, उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव किया जाता है, उसके बाद में हाइड्रोजन ऐड, हाइड्रोजन ऐड करने को क्या कहते हैं बच्चों, रिडक्शन, रिडक्शन होता है, और फाइनली आपका अल्कोहल बन जाता है। ठीक है, फिर दूसरा क्या तरीका है, अगर ये एनिमल सेल के अंदर हो रहा है या बैक्टीरिया के अंदर हो रहा है तो डायरेक्टली पायरुविक एसिड में हाइड्रोजन ऐड कर देता है, नाड हतु डायरेक्टली हाइड्रोजन ऐड कर देता है और बन जाता है लैक्टिक एसिड। तो इसके लिए बैक्टीरिया और एनिमल सेल अगर उनको ऑक्सीजन नहीं मिला तो वो लोग क्या करते हैं, पायरुविक एसिड को डायरेक्टली लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनता है, मतलब डायरेक्ट रिडक्शन हो रहा है। इसका देखो यहाँ पे देखा है कि आपका लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में ग्लाइकोलिसिस जो है होने के बाद डायरेक्टली रिडक्शन होता है। इसका देखो यह भी लिखा मैंने यहाँ पे कि NADH2 को आप NADH plus H plus के रूप में भी लिख सकते हो, आपके टेक्स्ट बुक में ऐसा दिया हुआ है। ओके अंडरस्टूड। तो ये हो गया आपका एनारोबिक Respiration, उसी को फर्मेंटेशन कहते हैं। अब ये फर्मेंटेशन का मतलब ऐसे ऐसा होता है कि अगर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को आप सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में कन्वर्ट कर रहे हो, यूजफुल वाले, ओके अंडरस्टूड, तो उसको फर्मेंटेशन कहते हैं। और इसी को इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, न केवल एसिड्स, खाली लैक्टिक एसिड नहीं, और भी बहुत सारे acid, butyric acid, citric acid, ऐसा बहुत सारे एसिड्स इसी प्रोसेस से बनाए जाते हैं। ओके अंडरस्टूड। आप बोलोगे सर सिट्रिक एसिड तो उसमें नहीं, नहीं, कुछ केस में क्या है आपका खाली टर्मिनल पॉइंट में आपको खाली सिट्रिक एसिड बनाना है तो उसके लिए ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है। अंडरस्टूड, समझा? तो आपको जैसे है ना, तो उधर फिर क्या होता है, फिर आपको ऑक्सीजन नहीं चाहिए तो उस सेल में एक्चुअली माइटोकॉन्ड्रिया की जरूरत नहीं पड़ती है, ऐसा है। तो जितने भी टाइप के एसिड्स किसी सेल, देखो बहुत सारे प्लांट सेल क्या होते हैं, खट्टे होते हैं, तो उसमें अलग अलग टाइप के एसिड्स जमा रहते हैं। तो ये एसिड्स कैसे बनते हैं, इसी पायरुविक एसिड को कन्वर्ट कर दिया जाता है। ओके, या कोई दूसरा विटामिन वगैरह बनाना है, ओके, को, कोई हार्मोन बनाए, गिब्रेलिक एसिड, ऐसे बहुत सारे एजेंसी और ऑर्गेनिक एसिड्स जो है वो तैयार किए जा सकते हैं। ओके, और ये सारे प्रोसेस में ऑक्सीजन यूज नहीं होता है और यहाँ पे आप कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को सिंपल में कन्वर्ट कर रहे हो। ओके, इसके लिए इसको फर्मेंटेशन कहते हैं। ओके, चलिए, तो देखो आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से ये पाथवे है। देखो क्या दिख रहा है इसको, देखो तो ग्लूकोज से पहले ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट बनाया, ओके, और उसको फॉस्फो ग्लिसरिक एसिड में कन्वर्ट करने के बाद फॉस्फोइनॉल पायरुविक एसिड पेपा, इधर ऐसा है, हाँ ये पेपा है, दिस इज पेपा, और पेपा जो है वो पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब ऐसा दिखा है। देखो इसमें ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट मतलब पागल, पागल से जब आपका थ्री, अब देखो कुछ स्टेप को यहाँ ने स्किप किया है तो उससे नाड जो है हाइड्रोजन कैप्चर करके आपका नाड हतु बना देता है, और ये नाड हतु फिर पायरुविक एसिड में डायरेक्टली एनएडीएच हाइड्रोजन ऐड करके लैक्टिक एसिड बन जाएगा, नहीं तो आपका इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। देखो एकदम शॉर्टमेट के यहाँ बता दिया, तो मैंने तो अभी पिछले स्लाइड में एकदम उसको डिटेल में बताया, यहाँ पे एकदम शॉर्ट में, यानी कि पायरुविक एसिड में कार्बन डाइऑक्साइड निकाल के अगर हाइड्रोजन ऐड किया तो इथेनॉल बनेगा डायरेक्ट, नहीं तो लैक्टिक एसिड बनेगा। लेकिन ये ये, ये स्टेप दिया है ना स्टेप, तो इस स्टेप पे पहले स्टेप में कार्बन डाइऑक्साइड होता है, दूसरे स्टेप में इथेनॉल बनता है। तो इसके लिए पिछला जो स्लाइड है फिर से देख लेना। ओके, और एक दूसरा स्टेप ये भी है इनडायरेक्ट कि ग्लूकोज से डायरेक्टली पायरुविक एसिड बना। इस टाइम पे हमारी जरूरत की चीज क्या है, एटीपी यूज होके एडीपी बना दो, बाद में एन ए, ये एन ए डी H2 बना, इस NADH को यूज करके आप इथाइल अल्कोहल बना सकते हो। ओके, अंडरस्टूड? अगर डायरेक्ट, अगर डायरेक्ट पायरुविक एसिड को यूज करके आप बनाओगे तो आपका क्या बन जाएगा, आपका इधर लैक्टिक एसिड बन जाएगा। तो ये सब रिप्रेजेंटेशंस है। ओके, इसका आपको समझ आओगा, जो मैं पहला रिप्रेजेंटेशन था वो ज्यादा you can see what correct and you can see what accurate है। ओके, चलिए अब ये है रिएक्शन। अगर आपको रिएक्शन लिखना है तो this reaction is given to you, you can take it down. Okay, overall reaction of lactic acid fermentation, overall reaction of alcoholic fermentation. Okay, तब देखो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में glucose is directly converted to pyruvic acid and lactic acid. Okay, लेकिन अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में पहले आपको एसिटल्डिहाइड बनाना है और फिर वो इथेनॉल में कन्वर्ट होगा। ओके, सो अभी इसमें देखो yeast poisons themselves by death when the concentration of alcohol reaches about 13%। यानी कि यीस्ट देखो जनरली इथाइल अल्कोहल यीस्ट यानी कि फंगस बनाते हैं, लेकिन अगर हद से ज्यादा अल्कोहल तैयार हो गया देखो 13%, तो यीस्ट जो है उनका डेथ हो जाता है। ओके, तो इसके लिए फर्मेंटेशन का ड्रॉबैक ये है कि एनर्जी प्रोडक्शन कम प्रोड्यूस होता है, एटीपी बहुत प्रोड्यूस होता है, और एक्सेस अमाउंट में जो ये केमिकल्स अगर प्रोड्यूस हो गए तो उससे सेल डैमेज होता है। Okay, understood? So hazardous product like acids और अल्कोहल फॉर्म हो सकता है एक्सेस अमाउंट में, naturally it will cause you can see osmosis process, बहुत सारे सेल लाइसिस हो सकता है। इसके लिए फर्मेंटेशन का एक ड्रॉबैक है। लेकिन ह्यूमन क्या करता है, इसी प्रोसेस को कंट्रोल्ड कंडीशन में करता है, जिसमें वो कंटिन्यूअसली सबस्ट्रेट्स को मतलब बेसिक चीजों को देता रहता है और जो केमिकल्स बन रहे हैं उनको एक्सट्रैक्ट करता रहता है। इसकी वजह से प्रोसेस चलता रहता है which are causing damage to the cells. और इस तरह हम लोग इंडस्ट्री मतलब इंडस्ट्रियल लेवल पे large quantity of alcohols, acids, vitamins तैयार कर सकते हैं। ओके, चलिए तो अब हमने कंप्लीट कर दिया आपका एनारोबिक Respiration। अब देखते हैं एरोबिक Respiration। अभी एरोबिक Respiration में भी पहला स्टेप है ग्लाइकोलिसिस, उसको अभी टच नहीं करेंगे। ग्लाइकोलिसिस के बाद पायरुविक एसिड मेरे पास है, अभी उस पायरुविक एसिड और NADH2 के साथ क्या करना है उसके लिए मुझे चाहिए माइटोकॉन्ड्रिया। ओके, तो स्टेप्स ऑफ एरोबिक Respiration। तो what is aerobic respiration? Complete oxidation, पहले बताया, ऑर्गेनिक सब्सटेंस को आप कंप्लीटली ऑक्सीडाइज करते हो, okay, in presence of oxygen, जिससे फाइनली, फाइनली बनता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी। और ये एनर्जी अल्टीमेटली 38, 36 या 38 एटीपी के रूप में और साथ में हीट प्रोड्यूस होता है। ओके, सिंपल। नाउ तो एरोबिक Respiration बोलेंगे तो वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, इसके लिए इसको माइटोकॉन्ड्रियल Respiration भी कहते हैं। ओके, माइटोकॉन्ड्रिया Respiration भी कहते हैं, ठीक है। सो, तो इसके लिए क्या करना है, तो इसके लिए सबसे पहले तो पहले फर्स्ट, फर्स्ट जो रिएक्शन है वो तो आपका ग्लाइकोलिसिस है ही भाई, ग्लाइकोलिसिस ही होना चाहिए ना, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस नहीं होगा तो आगे का प्रोसेस नहीं होगा। ओके, तो हम लोग अभी आगे का स्टेप देखेंगे। ग्लाइकोलिसिस देख लिया, ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बन गया, एक ग्लूकोज से दो पायरुविक एसिड, है ना। तो पायरुवेट जो है, पायरुविक एसिड जो फाइनल प्रोडक्ट ऑफ ग्लाइकोलिसिस है, उसको ट्रांसपोर्ट कर देते हैं in the cytoplasm, from cytoplasm into mitochondrial matrix में, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में उसको ट्रांसपोर्ट करते हैं। ओके, और जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स है वो है कि पायरुविक एसिड को सबसे पहले तैयार, यहाँ पे भी पायरुविक एसिड को तैयार करना पड़ता है। ओके, तो complete oxidation of pyruvate by step by step, इससे बाकी के हाइड्रोजन और बाकी के कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो जाते हैं। ओके, यानी कि एक पायरुविक एसिड से, अगर आप एक पायरुविक एसिड से यूज करोगे तो आपका तीन कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होगा। तो अल्टीमेटली देखो एक ग्लूकोज, एक glucose will give you two pyruvic acid, और दो पायरुविक एसिड से कितने कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होते हैं, एक पायरुविक एसिड से तीन कार्बन डाइऑक्साइड, तो दो पायरुविक एसिड से आपको छह कार्बन डाइऑक्साइड मिलेंगे कि नहीं, मतलब वो हिसाब के हिसाब बराबर हो गया। खाली अभी आपको वाटर जनरेट करना है, छह वाटर, तो इस वाटर जनरेट करने के लिए आपको ये हाइड्रोजन एटम को धीरे धीरे प्यार से ऑक्सीजन के साथ मिलाना है। ओके, डायरेक्ट मिलाओगे, डायरेक्ट अगर हाइड्रोजन को छोड़ दोगे, इसके लिए देखो कार्बन डाइऑक्साइड तो कार्बन डाइऑक्साइड तो रिलीज कर दिया, अभी हाइड्रोजन जो रिलीज हुआ अगर उसको एनएडी ने नहीं कैप्चर किया वो तो बेचारा वैकेंसी what पागल होकर ऑक्सीजन के साथ बाइंड हो जाएगा शायद, और अगर ऐसा हो गया तो बस विस्फोट। इसके लिए हाइड्रोजन को इमीडिएटली पकड़ लेता है, ओके, नाड, और एक स्टेप पे फाड़। ओके, तो ये मैट्रिक्स के अंदर होता है माइटोकॉन्ड्रिया के। तो इसमें इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के जो इलेक्ट्रॉन होता है उसको पहले रिमूव करते हैं, हाइड्रोजन को आयनाइज करते हैं, ओके, और फिर मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ उसको कंबाइन करते हैं। यानी कि हाइड्रोजन, मैंने पहले बताया, हाइड्रोजन को आयनाइज करते हैं, उसके इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन को देते हैं, आयनाइज हो जाता है ऑक्सीजन, फिर हाइड्रोजन आयन और ऑक्साइड आयन आराम से फिर वो अट्रैक्शन है ना, पॉजिटिव नेगेटिव का अट्रैक्शन, उससे फिर चुपके से वो वाटर बन जाते हैं शांति के साथ। ओके, अंडरस्टूड। जिससे फाइनली एटीपी सिंथेसाइज होता है, और ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया का इनर मेम्ब्रेन में, उसी को आपको मालूम है, उसको कहते हैं क्रिस्टे, जो इनर फोल्ड्स होता है, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया का शक्ल दिखाते हैं, ये माइटोकॉन्ड्रिया का आउटर सरफेस, ये इनर सरफेस, और इसी इनर सरफेस में होता है पार्टिकल्स। ऐसे पार्टिकल आपने मालूम है, देखा है आपने सेल चैप्टर में, इसी को कहते हैं ऑक्सीसोम। क्यों कहते हैं ऑक्सीसोम? क्योंकि इसी में आपका टर्मिनल ऑक्सीडेशन होता है, मतलब हाइड्रोजन की मिलन ऑक्सीजन के साथ की जाती है और साथ में एटीपी भी बन जाता है, क्योंकि ये पार्टिकल क्या है, it is nothing but, it is nothing but ATP synthase, ATP को बनाने वाला एंजाइम। ठीक है, चलिए चलो अभी स्टेप्स ऑफ एरोबिक Respiration देखते हैं। उसके हाँ साइट, सॉरी साइट, साइट कहाँ पे होता है, देखो ये है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। ओके, तो ये आपके रेफरेंस के लिए है, इसको स्टडी करते हैं। अभी मैंने बताया ये माइटोकॉन्ड्रिया का आउटर सरफेस, ये inner surface, inner surface folded होता है। ओके, तो ये डायग्राम भी आप बना सकते हो, ये मैंने सेल चैप्टर से यू कैन सी लिया है। ओके, अंडरस्टूड। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका एटीपी सिंथेज पार्टिकल, जिसको एफ वन पार्टिकल कहते हैं। ओके, चलिए चलो अभी सबसे पहला स्टेप क्या है कि मैंने बताया पायरुविक एसिड तो जनरेट हो गया, उसको अभी तैयार करना है। तो उसकी तैयारी कहलाती है acetylation. It is a conversion of pyruvic acid to acetyl coenzyme A. तो यहाँ पे एक एंजाइम की जरूरत पड़ती है, कोएंजाइम है, क्योंकि एसिटिल एक ग्रुप है, तो उसको पकड़ के आपको क्या है क्रेब्स साइकिल के साथ जोड़ना है, जिसमें ऑक्सीडेशन होता है मतलब हाइड्रोजन रिमूव होता है, और डीकार्बोक्सिलेशन मतलब कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होता है। देखो कितना इंटरेस्टिंग है ना भाई, hydrogen remove and carbon dioxide removal, दोनों स्टेप एक साथ होते हैं, थोड़ा मतलब एक साथ मतलब। और इसके लिए एक एंजाइम चाहिए, एक मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स चाहिए। तो मल्टीपल, अ, अ, मल्टी, मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स मतलब एक ही, अ, एंजाइम जिसमें बहुत सारे एंजाइम होते हैं। तो एक एंजाइम हाइड्रोजन रिमूव करता है, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करता है। इसको कहते हैं पायरुवेट डीहाइड्रोजिनेस। देखो नाम डीहाइड्रोजिनेस, हाइड्रोजन रिमूव करने वाला एंजाइम, इसको पीडीएच कहते हैं। ओके, सो तो ये एंजाइम माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और प्रोकैरियोट जो बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया, प्रोकैरियोट्स मतलब बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन यूज करते हैं, ये एंजाइम उनके साइटोप्लाज्म में होता है, क्योंकि उनके पास आपका माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। ठीक है, अब देखो स्टेप क्या है। देखो अभी हम लोग जो बैलेंसिंग कर रहे हैं वो कर रहे हैं फ्रॉम एक ग्लूकोज के हिसाब से, क्योंकि हमने एक ग्लूकोज यूज किया था ना, तो एक ग्लूकोज से कितना एसिटिल कोएंजाइम बनता है, तो एक ग्लूकोज से आपका दो पायरुविक एसिड बनता है। इसके हिसाब से दो पायरुविक एसिड में दो एसिटिल कोएंजाइम बनेगा। और देखो क्या दिख रहा है इधर, पायरुविक एसिड तीन कार्बन का है और एसिटिल कोएंजाइम ए दो कार्बन का है। यहाँ पे ये कोएंजाइम ए खाली काम ये कर रहा है कि वो पायरुविक एसिड के से जो ग्रुप रिमूव हुआ, एसिटिल ग्रुप रिमूव हुआ, उसको क्रेब्स साइकिल के साथ लिंक करना है, क्योंकि वो फिर रिलीज हो जाता है। तो पायरुविक एसिड तीन carbon, acetyl coenzyme A two carbon, इसका मतलब ये एक कार्बन कहाँ गया, वो एक कार्बन जो है वो रिलीज करते हैं। तो इसके लिए देखो पायरुविक एसिड में से एक्चुअली यहाँ पे पहले बनता है एसिटिल, यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं पहले एसिटिल बनता है दो कार्बन वाला, और फिर उसमें कोएंजाइम ए जोड़ा जाता है। तो पायरुविक एसिड का हाइड्रोजन रिमूव हुआ, तो आप इधर दो हाइड्रोजन रिमूव करोगे, दो हाइड्रोजन को कौन कैप्चर करेगा, नाड, इसको ऑक्सीडेशन कहेंगे, और आपका दो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा, इसको कहेंगे डीकार्बोक्सिलेशन। तब जाके आपका इधर पहले क्या बनता है, इधर लिख सकते हैं एसिटिल बनता है, एसिटिल ग्रुप, और इस एसिटिल ग्रुप के साथ, इस एसिटिल ग्रुप के साथ आपका कोएंजाइम ए जुड़ता है, जिससे बन जाता है एसिटिल कोएंजाइम ए, क्योंकि देखो एसिटिल कोई कंपाउंड नहीं है, it is a group, acetyl is a group. Okay, तो इस तरह pyruvic acid carbon dioxide remove करता है, हाइड्रोजन रिमूव करता है, हाइड्रोजन रिमूव करने को ऑक्सीडेशन, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करने के लिए डीकार्बोक्सिलेशन, इसके लिए प्रोसेस को कहते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, इसको एसिटिलेशन कहते हैं। ओके, एंड इस रिएक्शन को कनेक्टिंग लिंक इसके लिए कहते हैं क्योंकि इस रिएक्शन से जो एसिटिल बना वो अभी क्रेब्स साइकिल में एंटर करेगा और आगे का साइकिल चालू हो जाएगा। ओके, अंडरस्टूड। और ये साइकिल जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसी साइकिल से बहुत सारे एसिड्स बनते हैं। वो इसके लिए क्योंकि आपको धीरे धीरे अभी देखो दो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे, दो कार्बन डाइऑक्साइड तो यहाँ पे रिलीज हो गया, ओके, और दो हाइड्रोजन यहाँ पे रिलीज हुआ। अभी आपको और बाकी अभी चार कार्बन डाइऑक्साइड और रिमूव करना है, वो भी स्टेप बाय स्टेप, तो उसके लिए आपको क्रेब्स साइकिल चाहिए। ओके, तो this is a representation. Okay, another way of representation कि पायरुविक एसिड में कोएंजाइम ए ऐड होता है, नाड हाइड्रोजन लेके चला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाता है, और एंजाइम का नाम है पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स। दूसरा तरीका है जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, क्योंकि पायरुविक एसिड कोएंजाइम ए के साथ जुड़ता है, नाड चाहिए उसको, फिर पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज साथ में मैग्नीशियम चाहिए जो एक्टिवेटर का काम करता है, तब आपका acetyl coenzyme A, carbon dioxide और एनएडीएच। कोई बी केयरफुल, ये अलग नहीं है, ये दोनों एक ही हैं। हाँ, दिस इज वन, उसी को हम लोग एनएडीएच टू लिख सकते हैं। इसके लिए अगर आपको कंफ्यूजन होता है कहीं पे भी तो आप NADH plus H plus की जगह पे NADH2 लिखो, ताकि आपका नेचुरली फिर क्या होगा, गड़बड़ नहीं हो जाएगी लिखने के टाइम पे। ओके, चलिए अब देखते हैं क्रेब्स साइकिल। क्रेब बाबू, क्रेब बाबू, तो कौन से क्रेब, क्या नाम था, हैंस क्रेब, उन्होंने इस साइकिल को डिस्क्राइब किया था। ओके, तो ये साइक्लिक प्रोसेस है जिसमें एसिटिल कोएंजाइम ए जो बन गया है उसको कंप्लीटली ऑक्सीडाइज करते हैं, मतलब उसका कार्बन और ऑक्सीजन निकाल दिया जाता है। Okay, in step by step manner, जिसमें बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं और हाइड्रोजन को नाड़ और फाड़ के जरिए कैप्चर करते हैं। इसके लिए इसको क्रेब्स साइकिल कहते हैं। देखो इसको क्रेब्स साइकिल इसके लिए कहते हैं क्योंकि इसको सर हैंस क्रेब ने सबसे पहले देखो प्लांट में नहीं एनिमल पिजन के मसल्स को स्टडी करने के दौरान डिस्कवर किया था। ओके, और नोबेल प्राइज मिला। तो इसको सिट्रिक एसिड भी कहते हैं क्योंकि पहला कंपाउंड जो इधर बनता है एसिटिल कोएंजाइम से जो पहला कंपाउंड बनता है वो सिट्रिक एसिड बनता है। ओके, फिर टीसीए भी कहते हैं क्योंकि शुरुआत के जितने भी एसिड्स हैं वो सब छह कार्बन वाले हैं। ओके, और उसमें तीन कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है, तीन कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है। इसके लिए भी इसको क्या है TCA cycle, three carboxylic acid group मतलब सी ओ ओ एच तीन होते हैं। ओके, और सिट्रिक एसिड जो बनता है first stable compound citric acid, ये छह कार्बन वाला कंपाउंड है। अरे ये कैसे हो गया भाई? अरे बच्चों ऐसे कैसे हो गया? रेस्पिरेशन है ना, ब्रेकडाउन होना चाहिए ना। तो होता क्या है कि एसिटिल जो ग्रुप है वो टू कार्बन वाला है, उसको कंबाइन कर देते हैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड ओ ए ओ ए के साथ, जो चार कार्बन वाला है, और उससे बनता है आपका what, citric acid. बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेप जो छह कार्बन का होता है, ये स्टेप बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ओके, सो तो ये सारे रिएक्शन देखो माइटोकॉन्ड्रिया के स्ट्रोमा में हो रहे हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के स्ट्रोमा, कौन सी मां, स्ट्रोमा में हो रहे हैं। ओके, और ये वो रिएक्शन है, फाइनल रिएक्शन कि पायरुविक एसिड अल्टीमेटली उसको देखो चार एनएडी चाहिए, एफएडी चाहिए, वाटर रिलीज होगा और साथ में एनएडी एक जगह पे देखो डायरेक्ट एडीपी रिलीज होगा जिससे एटीपी बन जाएगा। ओके, एडीपी डायरेक्ट लगता है और आपका एटीपी बन जाता है इधर। ओके, तो इसमें देखो इस प्रोसेस में हमने एसिटिलेशन को भी जोड़ दिया है। ये टेक्स्ट बुक के हिसाब से, आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से जो रिएक्शन है ना, इसमें हमने पायरुविक एसिड से अल्टीमेटली ये जो चार एनएडी है उसमें से एक बनता है आपका एसिटिलेशन में और तीन बनता है आपका क्रेब्स साइकिल में। ओके, तो इसमें ये जो रिएक्शन इधर लिख देता हूं, तो दिस प्रोसेस, ये जो आपका प्रोसेस है दिस इज एसिटिलेशन प्लस, इसमें एसिटिलेशन प्लस क्रेब्स साइकिल। अब इसी को समझना है कि भाई ये ऐसा कैसे है ना, ये फाइनल प्रोडक्ट है। तीन कार्बन डाइऑक्साइड का जो है वो तो हमने देख लिया, एक कार्बन डाइऑक्साइड एसिटिलेशन में, दो कार्बन डाइऑक्साइड क्रेब्स साइकिल में, और ये एक पायरुविक एसिड का बताया है, एक पायरुविक एसिड का बताया है बच्चों, और एक ग्लूकोज से दो पायरुविक एसिड होते हैं, तो ये नंबर नेचुरली सब डबल होने वाले हैं। ओके, चलो क्रेब्स साइकिल जिसको ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल कहते हैं, है ना, हैंस क्रेब ने बोला, समझाया इसको क्रेब्स साइकिल कहते हैं। पहला प्रोडक्ट सिट्रिक एसिड है, citric acid cycle cyclic reaction है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। अब देखो ये वो रिएक्शन है जो आपके टेक्स्ट बुक में है, ये एक्चुअली इनकम्प्लीट है, मतलब सारे स्टेप्स इसमें दिखाए नहीं है, हम लोग सारे स्टेप्स देखने वाले हैं। ओके, इसके लिए जो इंटरमीडिएट स्टेप्स है वहां पे ऐसा जो लाइन दिख रहा है ना आपको, ब्रोकन लाइंस है, मतलब इसमें इंटरमीडिएट बहुत सारे दूसरे एसिड्स भी है, उन सबको देखने वाले हैं। लेकिन ये चीज ये शॉर्ट में आपको आएगा, क्योंकि अगर आपको देखो डायग्राम बेस्ड या रिप्रेजेंटेशन बेस्ड क्वेश्चन आता है तो इसी में से किसी पार्ट को बॉक्स में इनकम्प्लीट या ब्लैंक रखा होगा तो आपको याद रखना है, इसके लिए टेबल में। तो इसमें क्या दिख रहा है अभी यहाँ पे देखो एक पायरुविक एसिड, ये सारा रिएक्शन एक पायरुविक एसिड से, तो एक पायरुविक एसिड से पहले एसिटिल कोएंजाइम ए बनता है। देखो इसमें कोएंजाइम ए ऐड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो गया, हाइड्रोजन कैप्चर हो गया, NADH2, यही NADH2 बना इधर। फिर ये एसिटिल ग्रुप जो है वो जुड़ता है पहले एसिड के साथ, पहला एसिड है O A O A oxalo acetic acid, वो बनता है पहला एसिड सिट्रिक एसिड। तो वो चार कार्बन वाला ओ ए दो कार्बन वाले एसिटिल के साथ जुड़ेगा तो क्या बनेगा, सिट्रिक एसिड। अब इस सिट्रिक एसिड को धीरे धीरे ब्रेक करते हैं, तो इस पूरे प्रोसेस में टोटल टेन एसिड्स इन्वॉल्व होते हैं, टेन एसिड, तो there are ten steps वो हमको देखना है। तो इसमें लेकिन देखो डायरेक्टली यहाँ पे एक जंप किया है, तो सिट्रिक एसिड से directly alpha keto glutaric acid, glutaric acid दिखा है पांच कार्बन वाला, यानी कि इस स्टेप में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ, लेकिन इस स्टेप में चार एसिड्स बनते हैं जो देखना है। फिर अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड जो है उसका कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देते हैं और बन जाता है सक्सिनिक एसिड, इसमें चार कार्बन वाला। देखो अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड पांच कार्बन वाला है, उससे आपने चार कार्बन एसिड बना देंगे, यहाँ पे भी कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो गया। देखो दो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, टोटल कार्बन डाइऑक्साइड कितना हो गया, एक दो और ये तीन, तीन कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। इसका हिसाब किताब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि <coughs> एन हाइड्रोजन कहाँ कहाँ पे, देखो यहाँ पे हाइड्रोजन, देखो स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है, है ना, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है और यहाँ पे हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है, ये सब एक स्पेसिफिक पॉइंट्स पे हो रहा है। तो चार जगह पे देखो हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है, लेकिन चार जगह में से तीन जगह पे एक दो और ये तीन, ये नाड कैप्चर कर रहा है और एक जगह पे देखो फाड कैप्चर कर रहा है। ओके, तो इसके लिए वो वो स्टेप, यहाँ पे वही स्टेप दिखाए गए हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो रहा है और जिसमें हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, बाकी स्टेप्स को इग्नोर किया। अभी हम लोग जो आगे स्टेप दिखाएंगे वो आपके लिए ज्यादा इजी रहेगा, क्योंकि उसमें हम लोग सारे स्टेप्स दिखाएंगे और उसको रिमेंबर करना भी ज्यादा आसान है। ठीक है, चलिए, और यहाँ पे एक चीज आपको दिख रहा है कि अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड से एक जगह पे देखो डायरेक्टली जीटीपी बन रहा है और उस जीटीपी को यूज करके यहाँ पे डायरेक्टली एटीपी बना देते हैं, मतलब इसको कहते हैं डायरेक्ट एटीपी। और बाकी के जो एटीपी कैसे बनेंगे वो सब ये जो नाड हतु, नाड हतु है, टोटल नाड हतु कितने हैं, तो इधर ये नाड हतु यहाँ पे एक दो, तीन, ये चार, चार नाड हतु और एक जगह पे है फाड़ हतु। इसको यूज करेंगे हम लोग व्हाट, ईटीएस में, तब जाके बाकी का आपका एटीपी बन जाएगा। वो भी कैसा, इधर ही बता देते। चार, एक NADPH2 से तीन एटीपी बनता है और एक FADH से तो दो एटीपी बनता है। तो उसके हिसाब से कैलकुलेट करो, चार तिया बारह और फाड़ से आपका दो, तो कितना हो जाएगा, चार तिया बारह और आपका ये दो, मतलब चौदह एटीपी आपका बन जाएगा। ओके, अंडरस्टूड, ऐसा है। और फिर बाकी भी ग्लाइकोलिसिस से भी तो आपके एक ऐसी वाट एटीपी एनएडी बनता है। अगर ग्लाइकोलिसिस का NADH2 ऐड करेंगे इसमें, ओके, तो कितना हो जाएगा, इंटू थ्री अगेन, तो उधर तीन इसमें ऐड करेंगे तो इधर पंद्रह हो जाएगा, तो सत्रह, सत्रह है ना, तो कोई सत्रह। अब ये सत्रह जो एटीपी है, सेवनटीन एटीपी, ये आपका एक ग्लूकोज से नहीं बना है, वो आपका एक, एक पायरुविक एसिड बनने से बना है। तो इसको आपको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो दो से मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी फोर एटीपी बन जाता है। तो ये थर्टी फोर एटीपी है ना। फिर आप बाकी चार कैसे, देखो यहाँ पे एक एटीपी बन रहा है, अभी एक, एक पायरुविक एसिड से एक एटीपी बनेगा, दो पायरुविक एसिड से दो एटीपी, तो प्लस टू एटीपी, और ग्लाइकोलिसिस में दो एटीपी मतलब चार एटीपी बन गया, तो टोटल हो जाएगा आपका थर्टी एट एटीपी, है ना। इस तरह का कैलकुलेशन है, ये हम लोग बाद में फिर से करने वाले हैं। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो इग्नोर करो इस पार्ट को। ओके, चलिए आप देखो, देखो step by step Krebs cycle. तो हम लोग एक पायरुविक एसिड दिखाएंगे, सिंबल है पायरुविक एसिड। तो पायरुविक एसिड से सबसे पहले बनता है एसिटिल कोएंजाइम ए, और एसिटिल कोएंजाइम का जो एसिटिल है, एसिटिल ग्रुप, वो ओ ए ए, ओ ए ओ ए से कंबाइन होगा और बनता है पहला छह कार्बन वाला acid citric acid. Citric acid फिर कन्वर्ट होगा सिस एकोनिटिक एसिड में। Cis aconitic acid, cis aconitic acid will get converted to isocitric acid. Isocitric acid से बनेगा ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड, ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड से बनेगा alpha KGA, alpha ketoglutaric acid. Alpha ketoglutaric acid will get converted to succinyl coenzyme A. Succinyl coenzyme A से बनेगा सक्सिनिक एसिड, उससे बनेगा फ्यूमेरिक एसिड, फिर मालिक का एसिड और लास्ट में ऑक्सैलो एसिडिक एसिड। तो ये देखो ये टोटल दस एसिड्स है। अगर हम लोग हर स्टेप को दिखाएंगे, अब ये याद करना ज्यादा आसान है बच्चों। पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम ए बन रहा है। अभी देखो कंडीशंस कहीं पे भी नहीं दिखाया कि कहाँ पे क्या हो रहा है, वो बाद में देखेंगे। ओके, तो पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम ए, अब पहला रिएक्शन देखो, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में एसिटिल ऐड होगा, चार कार्बन में ये दो कार्बन ऐड हुआ तो बन गया आपका सिट्रिक एसिड।
जो छह कार्बन का है। ओके, और सिट्रिक एसिड से देखो वापस आपका ओ ए रिसाइकल होके बन जाता है। अभी देखो ये दस एसिड को मैंने दो साइड में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जानबूझ के। अब राइट साइड का आप देखो, राइट साइड में, राइट साइड में पहले चार एसिड छह कार्बन का है, पांचवा एसिड पांच कार्बन वाला है, पांचवा एसिड पांच। जो नीट वाले स्टूडेंट है उनके लिए ये यू कैन सी इंपॉर्टेंट है। <laughs> तो अभी इसको याद करेंगे तो कैसे है shortcut, C A C A A I C A O सा अल्फा के जी ए, C A C A A I C A O सा अल्फा के जी ए, साथ में नाम लिखिए आप। ओके अंडरस्टूड। फिर नेक्स्ट साइड पे अल्फा के जी ए से बनता है एस सी ओ ए, तो चार कार्बन वाला है। अब इसका मतलब क्या है बच्चों, कॉमन सेंस यूज करो। ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड जब अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड में कन्वर्ट होता है तो यहाँ पे एक कार्बन का लॉस हो रहा है, यानी कि यहाँ पे आपका कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा, है ना, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड श्योर रिलीज होगा। फिर अल्फा के जी ए से जब आपका सक्सिनिल कोएंजाइम बनता है, सक्सिनिल कोएंजाइम ए, तो अब देखो एक कार्बन का यहाँ पे लॉस हो रहा है, तो वो कार्बन किस फॉर्म में रिलीज हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में। ओके अंडरस्टूड। तो इस को और देखो तो लेफ्ट साइड के सारे कार्बन और सारे आपके जो एसिड्स है वो चार कार्बन वाले, राइट साइड के पहले चार सिक्स कार्बन वाले और लास्ट वाला पांच कार्बन वाला। तो इस तरह आपको याद रखना है। इसका मतलब है सिट्रिक एसिड साइकिल, ये सिट्रिक एसिड साइकिल है, उसमें पांच कार्बन का एक ही एसिड बनता है, छह कार्बन के चार एसिड्स बनते हैं और चार कार्बन के पांच एसिड्स बनते हैं। ओके, तो फिर से देखो C A C A I C A O सा अल्फा के जी ए, एस यू ए साफामा, एस यू ए साफामा, एस यू ए साफामा, ओ ए ओ ए, एस यू ए साफामा, ओ ए ओ ए, ये से याद रखिए, है ना। अब देखते हैं कंडीशंस, और हर कंडीशन देखो, पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम ए बना, मतलब उसको एसिटिलेशन कहेंगे। देखो यहाँ पे दो हाइड्रोजन रिमूव हुआ, एक देखो ये सारे कैलकुलेशन अभी हम लोग एक पायरुविक एसिड से कर रहे हैं, तो नाड उस हाइड्रोजन को कैप्चर करेगा, नाड हेतु बना, और फिर एक कार्बन डाइऑक्साइड भी रिमूव हो गया, यानी कि ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, और साथ में यहाँ पे कोएंजाइम ए ऐड हो रहा है। ओके, इसके लिए एसिटिल कोएंजाइम ए बनेगा, क्योंकि ये कोएंजाइम ए क्या करता है, हर पायरुविक एसिड का एसिटिल कैप्चर करके उसको ओ ए ए को दे देता है, यानी कि पायरुविक एसिड का एसिटिल ओ ए ए को देने का काम एसिटिल कोएंजाइम ए करता है। और फिर देखो अभी सारे स्टेप्स, तो पहला स्टेप ओ ए ए को एसिटिल के साथ कंबाइन करके सिट्रिक एसिड बनाने को कंडेंसेशन कहते हैं। यहाँ पे वाटर यूज होता है to break away this you can see bond. Okay, फिर दूसरा देखो सिट्रिक एसिड से सिट सिस एकोनिटिक एसिड बनता है, इसमें वाटर रिमूव होगा, डिहाइड्रेशन, और वापस वो वाटर जोड़ देते हैं दूसरे पोजीशन में रिहाइड्रेशन। तो उससे क्या होता है, एक्चुअली सिट्रिक एसिड और आईसीए ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर्स है, तो ये दोनों जो आपका प्रोसेस है ये मिला के अगर दोनों को एक साथ कंसिडर करेंगे तो दिस इज आइसोमराइजेशन, ये आइसोमराइजेशन है। ओके, फिर नेक्स्ट ऑक्सीडेशन, यहाँ पे पहला हाइड्रोजन रिमूव होगा, इसके लिए स्टार करते हैं। तो फोर्थ स्टेप पे हाइड्रोजन रिमूव हुआ, इस हाइड्रोजन को नाड कैप्चर करेगा। फिर नेक्स्ट is डीकार्बोक्सिलेशन, ओजा देखो सिक्स कार्बन का कन्वर्जन फाइव कार्बन में, तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो जाएगा, पहला कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे रिमूव हुआ, ओके। फिर अल्फा कीजिए को आपको एससीओ में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन भी होता है, डीकार्बोक्सिलेशन भी होता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड भी रिमूव, तो देखो कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो गया स्टेप में, और फिर आपका एक से हाइड्रोजन रिमूव हुआ। हाइड्रोजन को कौन कैप्चर करेगा, जहां जहां पे हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है ज्यादा करके केस में नाड कैप्चर करता है, नाड ने कैप्चर कर लिया। फिर एक इंटरमीडिएट बनता है यहाँ पे सक्सिनिल, देखो अल्फा केजीए से सबसे पहले सक्सिनिल बनता है, फिर उसी तरह देखो यहाँ पे भी एसिटल बनता है, उसको कोएंजाइम ए क्या करता है, बाइंड करता है। यहाँ पे भी कोएंजाइम ए आता है, सक्सिनिल कोएंजाइम के साथ बाइंड हो जाता है। फिर नेक्स्ट is ATP generation, यहाँ पे इस स्टेप में याद रखो ये step important step, succinyl coenzyme A से जब सक्सिनिक एसिड बनता है, इस स्टेप में डायरेक्ट एनर्जी रिलीज होता है in the form of GTP, और जीटीपी से एटीपी बन जाता है। तो ये डायरेक्ट एटीपी, इसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट एटीपी, डायरेक्ट एटीपी बनना, ठीक है। फिर अभी का बाकी का प्रोसेस एकदम सिंपल है। सक्सिनिक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड बनता है, यहाँ भी हाइड्रोजन रिलीज होता है, हाँ, लेकिन सक्सिनिक एसिड से जब फ्यूमेरिक एसिड बनता है, यहाँ पे नाड की जगह पे फाड कैप्चर करता है हाइड्रोजन को। फिर फ्यूमेरिक एसिड मैलिक एसिड में क्या होगा, वाटर ऐड होगा, तो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर चेंज कर देते हैं। फिर मैलिक एसिड जो है उसका हाइड्रोजन रिमूव होता है और बन जाता है नाड हतु अगेन, ओके। तो इस तरह प्रोसेस हो गया कंप्लीट। तो इस तरह देखो एक क्रेब्स साइकिल से दो कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पे एक कार्बन डाइऑक्साइड फर्स्ट और इमीडिएटली दूसरे स्टेप में दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड सेकंड, ठीक है। एक एटीपी बन रहा है, ये एटीपी डायरेक्ट बन रहा है, <coughs> ये एटीपी आपका यहाँ पे डायरेक्ट बन रहा है, वन एटीपी डायरेक्ट, और बाकी एटीपी बनाने के लिए आपने NADH2 और FADH2 बना दिया, तीन NADH2, एक यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे दूसरा, और यहाँ पे आपका व्हाट तीसरा, तीन NADH2 बन गए। देखो एक आपका दो और ये तीन, और एक जगह पे FADH2 बन गया, कहाँ पे है FADH2, यहाँ पे बना। अब बोलोगे सर यहाँ पे कुछ है क्या ट्रिक? यस, अगर आप स्टेप्स देखो, ये पहला स्टेप, और सॉरी ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप, ये तीसरा स्टेप, ये चौथा स्टेप, ये पांचवा स्टेप, ये देखो ये ओवरऑल सिक्स स्टेप, ये आपका सेवन स्टेप, ये एट स्टेप, ये नाइन स्टेप, ये टेन स्टेप है ना। अभी अगर ध्यान से देखोगे ना, हाइड्रोजन देखो चार, चौका, चौका याद रखो, चौका छक्का अट्ठा दस्सा, अल्टरनेट स्टेप्स पे हाइड्रोजन रिलीज होता है। Fourth step, six step, eight step, ten step पे हाइड्रोजन रिलीज होता है, अंडरस्टूड। लेकिन उसमें से आपका एट को छोड़ के बाकी तीन जगह पे एनएडी और एट स्टेप पे आपका व्हाट एफएडी, तो एफएडी, ओके।
जो है वो एट स्टेप पे क्या है, हाइड्रोजन को कैप्चर करता है, याद रखना, ठीक है। तो हो गया एक क्रेब्स साइकिल। अगर अभी यहाँ पे अभी NADH2 और FADH2 का आप अगर एटीपी सिंथेसिस को ऐड करोगे तो देखो कितना हो जाएगा। एक NADH2 से तीन एटीपी जनरेट होता है, एक FADH2 से दो, तो तीन NADH2 से कितना हो जाएगा, नाइन एटीपी, और एक FADH2 से कितना होगा, दो एटीपी। तो इसका मतलब है सारे एटीपी को ज्वाइन करो, एक क्रेब्स साइकिल, एक क्रेब्स साइकिल से कितना एटीपी बनेगा, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह एटीपी बनता है एक क्रेब्स साइकिल से, है ना। बारह एटीपी खाली एक क्रेब्स साइकिल से बनता है। हम लोग एसिटिलेशन की बात नहीं कर रहे हैं, एसिटिलेशन, क्योंकि ये आपका क्रेब्स साइकिल, क्रेब्स साइकिल से आपका बारह एटीपी। फिर देखो एसिटिलेशन से आपके कितने, दो एनएडीएच बनेगा, क्योंकि एक ग्लूकोज से दो पायरुविक एसिड है तो उससे छह बनेगा। ये हम लोग बाद में देखेंगे बैलेंस शीट में, अभी खाली इतना ही। एक क्रेब्स साइकिल से बारह एटीपी, उसमें से एक डायरेक्ट और ग्यारह इनडायरेक्ट। ग्यारह क्या है आपका इनडायरेक्ट, प्लस यहाँ <coughs> ग्यारह एटीपी, तो टोटल हो जाएगा, इन दोनों का टोटल करेंगे तो आपका बारह होता है, है ना। अब सिग्निफिकेंस क्या है क्रेब्स साइकिल का, देखो it is a common pathway जिसमें कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, इसके बारे में हम देखेंगे, ओके। क्योंकि क्रेब्स साइकिल को ही हम लोग एम्फीबोलिक पाथवे कहते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट से तो कार्बोहाइड्रेट से एक पायरुविक एसिड बना और क्रेब्स साइकिल में एंटर हुआ, लेकिन जो आपका अमीनो एसिड तैयार होने वाला है प्रोटीन से, फैटी एसिड से बना है, वो भी क्रेब्स साइकिल के साथ ही जुड़ते हैं। और कैसे, एसिटिल कोएंजाइम ए के जरिए, नहीं तो पायरुविक एसिड के जरिए, ओके। और जितने भी इंटरमीडिएट कंपाउंड्स बनते हैं क्रेब्स साइकिल में, उसको फिर अलग-अलग कंपाउंड्स को बनाने में यूज होता है, मतलब एनाबॉलिक प्रोसेस के लिए यूज किया जाता है, ओके। जैसे आपका सिट्रिक एसिड, उसी से आपका एस्कॉर्बिक एसिड बनेगा, ओके, अंडरस्टूड। फिर pyruvic is complete, pyruvic, pyruvic acid is completely oxidise, जैसे एटीपी, एटी, NADH2 और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, वो NADH2 फाइनली वाटर को दे देते हैं, ओके। फिर it is efficient process which yields 24। अब लोग सर 24 कैसे, अभी दिखाया बारह, बारह ना, एक ग्लूकोज एक क्रेब्स साइकिल में 12 एटीपी बनता है। अभी एक ग्लूकोज से दो क्रेब्स साइकिल होता है ना, क्योंकि दो पायरुविक एसिड तो टोटल हो गए ना 24, इस तरह, ओके। तो one cycle is equal to 12 ATP, okay. और एक ग्लूकोज जो है उससे दो साइकिल्स होते हैं, दो साइकिल्स होते हैं, तो इसके लिए हिसाब आ गया बराबर बारह दूनी चौबीस। नाउ तो इसको एम्फोबोलिक पाथवे कहते हैं, उस पर क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि सारे कैटाबॉलिक प्रोसेस क्रेब्स साइकिल में आके जुड़ते हैं और क्रेब्स साइकिल के आगे एनाबॉलिक प्रोसेस स्टार्ट होता है, डाइवर्ज होता है, ओके। क्योंकि जितने भी इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स है उससे दूसरे मॉलिक्यूल्स, इंपॉर्टेंट वाइटल बायोमोलिक्यूल्स बनाया जा सकता है, वो भी सेल के। जैसे देखो कोई सेल अगर जैसे खट्टा है, ज्यादा बहुत ही खट्टा है, उसमें एस्कॉर्बिक एसिड है, मतलब सिट्रिक एसिड बनेगा, उसमें से एस्कॉर्बिक एसिड बन जाएगा, ओके।
फिर आपका एक ऐसी आपका ग्लूटामिक एसिड बनाना है तो अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड से ही ग्लूटामिक एसिड बनता है बच्चों। ओके, चलो अब देखते हैं वो रिएक्शन, वो टर्मिनल रिएक्शन, क्योंकि देखो अभी तक तो अगर देखा गया तो डायरेक्ट एटीपी कितना बना, ग्लाइकोलिसिस से दो बना, एक क्रेब्स साइकिल से एक एटीपी बनता है, मतलब दो क्रेब्स साइकिल से दो एटीपी बना, मतलब खाली चार ही एटीपी बना है अभी तक। एक्चुअली टेक्निकली 34 एटीपी बाकी के कहां पे बन रहे हैं, जहां पे आपने दिखाया कहीं पे नहीं बन रहा है। उसके लिए आपको चाहिए इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। अभी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन क्या है आपको याद होगा, फोटोसिंथेसिस में आपने पढ़ा है ना, photo phosphorylation, cyclic and non cyclic. उसमें भी देखो जो इलेक्ट्रॉन क्लोरोफिल ए का रिलीज होता है उसको आप स्टेप बाय स्टेप क्या करते हैं, अलग-अलग मॉलिक्यूल से पास करते हैं, और किसी ना किसी स्टेप में जो एनर्जी रिलीज होती है उससे एटीपी बन जाता है। यहां पे भी ऐसा है। ओके, अंडरस्टूड। सो तो सिस्टम ऑफ, तो यहां पे there are system of redox molecule. Redox molecule मतलब कौन, ऐसा मॉलिक्यूल जो रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों हो जाता है, मतलब वो हाइड्रोजन कैप्चर करेगा तो रिड्यूस हो जाएगा, हाइड्रोजन रिलीज कर देगा, यानी कि ट्रांसफर कर रहा है, एक से ले रहा है दूसरे को दे रहा है। देखो अगर मैं हाइड्रोजन लूं तो मैं रिड्यूस हो गया, हाइड्रोजन दे दूं, है ना, पास दो बॉल, मालूम है गेम होता है पास दो बॉल, मेरे पास बॉल आया तो मैं झटके से दे दूंगा, अंडरस्टूड। ऐसा ही कुछ होता है। तो ये इसके लिए किया जाता है क्योंकि एक मॉलिक्यूल का एनर्जी अगर आप एक झटके में दे दोगे, देखो लास्ट में ऑक्सीजन है, अगर मैं वो बॉल डायरेक्टली ऑक्सीजन को दूंगा तो बेचारा ऑक्सीजन हो सकता है वो पकड़ ना पाए, तो स्टेप बाय स्टेप दूंगा तो इजीली ऑक्सीजन तक पहुंचेगा, इजंट it. सो मुझे हाइड्रोजन और इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन तक पहुंचाना है, ओके, स्टेप बाय स्टेप, और ये भी इंश्योर करना है कि एनर्जी भी रिलीज हो स्टेप बाय स्टेप, ओके, ताकि टेम्परेचर उबल ना जाए, <laughs> मतलब सेल उबल ना जाए, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। So the redox molecule through which electrons are transported, electron को ट्रांसपोर्ट किया जाता है through terminal oxidation of aerobic respiration, उसको ईटीएस कहते हैं, ओके। तो इसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व होते हैं। तो देखो कौन कौन से मॉलिक्यूल्स, तो last stage of aerobic respiration जो इनर मेम्ब्रेन होता है, माइटोकॉन्ड्रिया का जो इनर मेम्ब्रेन होता है उसको कहते हैं आपका क्रिस्टे, और इस पे होता है oxysome. Last oxy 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 oxygen का मिलन आपको हाइड्रोजन के साथ कराना है, ओके। तो इसके लिए आपको ये ईटीएस चाहिए। तो टर्मिनल ऑक्सीडेशन या ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन भी कहते हैं इसको। तो इसके लिए आपको क्या करते हैं, वो जो एंजाइम, तो वो एनएडी और एफएडी क्या है, NAD, NAD and FAD, ये दोनों को एंजाइम्स है।
और ये सब विटामिन से बनते हैं। निकोटिनामाइड, निकोटिनिक एसिड नाम के विटामिन से निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, और flavin, riboflavin vitamin B two, इससे flavin you can see adenine dinucleotide बनता है। ओके, तो जो रिड्यूस हो गए, देखो जानबूझ के यहाँ पे नहीं तो कंफ्यूज होगा, N A D H plus H plus की जगह पे N A D H two लिखा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और F A D H two. Okay, तो अभी देखो पूरे एक ग्लूकोज से जितने भी स्टेप्स होते हैं उससे टोटल N A D H two कितने प्रोड्यूस होते हैं, कितने होंगे, कितने होते हैं याद करो, दो ग्लाइकोलिसिस में, दो एसिटिलेशन में, और आपका छह आपका किसमें, क्रेब्स साइकिल में, एक ग्लूकोज से, तो हो गया टेन N A D H two और दो F A D H two बनता है। ओके, इनको आपको अभी इसके हाइड्रोजन को अभी धीरे धीरे निकाल के आपको इसको इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जो है उसको ऑक्सीजन के साथ पहुंचाना है। इसके लिए उसको टर्मिनल ऑक्सीडेशन कहते हैं, और इसी प्रोसेस में आपका एटीपी बन जाता है बाय प्रोसेस जिसको कहते हैं केमी ऑस्मोसिस, क्योंकि तो हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन का ट्रांसपोर्ट किया जाता है, जो हाइड्रोजन है पकड़ के उसको मेम्ब्रेन से पास करते हैं। हाइड्रोजन पकड़ा, हाइड्रोजन पकड़ लिया ना नाड़ हतु ने, फाड़ हतु ने, उसको पकड़ के वो फिर क्या करते हैं, मेम्ब्रेन से, इनर मेम्ब्रेन से वो पास करते हैं। इस पैसेज की वजह से एनर्जी रिलीज होता है, which is described by chemiosmosis theory, है ना। और इसके लिए इसको ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन भी कहते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन को आप रिमूव कर रहे हो, ओके, और आपका वो हाइड्रोजन टर्मिनली ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर रहे हो, इसके लिए टर्मिनल ऑक्सीडेशन, क्योंकि आप हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ फाइनली उसकी शादी हो जाएगी। ओके, चलो अभी क्या क्या चाहिए आपको एटीएस में, तो ETS is nothing but electron transport chain, जिसमें आता है आपका एफएमएन एज कोएंजाइम, फिर यूबीक्विनॉन as coenzyme and electron carrier. हाँ, एफएमएन कौन है? FMN is the hydrogen carrier, flavin mononucleotide, FMN का फुल फॉर्म है फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड। ओके, फिर आपका साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स, यू नो आपका साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में उधर साइटोक्रोम बी सिक्स था, साइटोक्रोम एफ था, यहां पे भी साइटोक्रोम्स है। और सीक्वेंस याद रखो, पांच साइटोक्रोम का सीक्वेंस है, B C one C A A three. कैसे याद रखोगे? याद रखो B C one C A A three, B C one C A three. इसमें बी सी एक कॉम्प्लेक्स है, ए ए थ्री एक कॉम्प्लेक्स है, और सी इन दोनों को कनेक्ट करता है। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। ओके नाउ, और ये सारे जो मॉलिक्यूल्स है, यानी कि देखो सीक्वेंस है, एफएमएन के बाद आपका कोएंजाइम क्यू, उसके बाद में साइटोक्रोम बी, फिर C one C A A three. Okay, मैं भी आपको शॉर्ट में एक चीज बता दूंगा। In order of the reducing redox potential, यानी कि जो बी का जो रेडॉक्स पोटेंशियल है वो सबसे ज्यादा है एज कंपेयर टू वो ए थ्री, है ना। ये ऐसे ही है। अब देखो, अगर आप किसी बॉल के एनर्जी को इंक्रीज कर देते हो, उसको दीवार पे एक रख देते हो, फिर या तो उस बॉल के सारी एनर्जी को एक साथ रिलीज करो, उसको डायरेक्ट थ्रो करो। ऐसा डायरेक्ट थ्रो करोगे तो सारा एनर्जी एक साथ रिलीज होगा। उससे अच्छा क्या करो और मल्टीपल स्टेप्स बनाओ। तो मल्टीपल स्टेप में जब ये बॉल लुढ़केगा, जब ये बॉल लुढ़केगा ना, अभी भी बॉल लुढ़केगा, अपनी एनर्जी लूज करेगा, हर स्टेप में थोड़ा थोड़ा एनर्जी रिलीज करेगा, है ना। तो उससे क्या होगा, डैमेज कम होगा, है ना, वही करना है। तो ये साइटोक्रोम सब क्या है, आयन कंटेनिंग कंपाउंड्स है। तो उनमें बेसिक जो आयन होता है वो होता है एफ थ्री स्टेट वाला, फेरिक स्टेट में जब उसको इलेक्ट्रॉन मिलता है तो एफ ई टू स्टेट में आ जाता है। तो इसके लिए they keep on changing their, you can see what, oxidation states. तो हर मॉलिक्यूल वही बोला, ये ऐसा है कि अगर मैं समझ लो साइटोक्रोम बी हूं तो मैं इलेक्ट्रॉन लूंगा, मैं बन जाऊंगा F E two plus, electron दे दिया एफ ई थ्री प्लस, फिर इलेक्ट्रॉन लूंगा एफ ई टू प्लस दे दिया एफ ई थ्री प्लस, है ना। ना तो इसकी वजह से अल्टरनेट ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है और जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता है। और फाइनल ये इलेक्ट्रॉन किसके पास जाता है भाई, फाइनली ये इलेक्ट्रॉन जो है आपका ऑक्सीजन के पास जाता है। और ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देने का काम, ये जो महान काम है, ये करता है आपका एक कॉपर कंटेनिंग काम, कॉपर कंटेनिंग कंपाउंड, क्योंकि ये जो लास्ट मॉलिक्यूल है ए ए थ्री, इसके साथ कॉपर वाला एक कंपाउंड जुड़ा होता है। ये कॉपर वाला कंपाउंड जो है वो आपका इलेक्ट्रॉन को आपका ऑक्सीजन को दे देता है। ओके, अंडरस्टूड। चलो चलो अभी मैं आपको एक मिनट यहाँ पे पहले देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पे मैंने वही बताया कि आपका देखो एनएडी का इलेक्ट्रॉन आया कॉम्प्लेक्स वन। अभी यहाँ पे जो एटीएस है उसके जितने भी यू कैन सी मॉलिक्यूल्स हैं उनको सबको पांच कॉम्प्लेक्स में डिवाइड किया, ये बाद में दिखाऊंगा। ओके, तो यहाँ पे ये क्या दिख रहा है आपको कि जो कॉम्प्लेक्स वन है उसका एनर्जी ज्यादा है, कॉम्प्लेक्स टू का एनर्जी थोड़ा कम है, कॉम्प्लेक्स थ्री का एनर्जी उससे कम है, कॉम्प्लेक्स फोर का एनर्जी उससे यू कैन सी कम है। ओके, और जहां जहां पे आपका एनर्जी रिलीज होता है वहां पे कॉम्प्लेक्स फाइव, कॉम्प्लेक्स फाइव आ जाता है। और यही कॉम्प्लेक्स फाइव जो है वो एटीपी सिंथेसाइज करने वाला मॉलिक्यूल है, एटीपी सिंथेज मॉलिक्यूल है ये। ओके, चलो ये बाद में लिखते हैं, अभी पहले फिर देखो अभी मैं सीक्वेंस बताता हूँ। ओके, शॉर्ट में, एकदम शॉर्ट में, फिर उसको दूसरे ग्राफ से आप लोग स्टडी करेंगे। तो मुझे हाइड्रोजन को पहले ट्रांसफर करना है स्टेप बाय स्टेप। तो देखो अभी आपके पास देखो दो मॉलिक्यूल है जो हाइड्रोजन को, जिनके पास हाइड्रोजन है, एक तो NADH2 और दूसरा ऑप्शन है आपके पास FADH2। अब इससे आपको ये भी देखो एकदम ये सिंप्लीफाइड फॉर्म है, यहाँ पे खाली मैं ट्रांसफर दिखा रहा हूँ। ओके, अंडरस्टूड। तो गो, तो एनएडी अपना जो हाइड्रोजन है ये किसको देगा, खाली स्टेप्स देख रहे हैं हम लोग, स्टेप देख रहे हैं। एनएडी अपना ये हाइड्रोजन जो है, ओके, वो सबसे पहले किसको देता है, एफएमएन को।
एफएमएन इस हाइड्रोजन को देगा किसको? कोएंजाइम क्यू को। कोएंजाइम क्यू जो है ये क्या करता है, देखो यहाँ पे हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है, इन स्टेप्स में आपका हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है। एफएमएन क्या कर रहा है, हाइड्रोजन ले रहा है और कोएंजाइम क्यू को दे रहा है। कोएंजाइम क्यू क्या करता है, इस हाइड्रोजन को आयनाइज कर रहा है। आयनाइज कर दिया तो आगे वो क्या ट्रांसफर करेगा, इलेक्ट्रॉन। तो ये इलेक्ट्रॉन सबसे पहले कौन लेगा, साइटोक्रोम कौन, साइटोक्रोम कौन, बी। साइटोक्रोम बी इस इलेक्ट्रॉन को दे देगा साइटोक्रोम सी वन के पास, साइटोक्रोम सी वन देगा साइटोक्रोम सी के पास, साइटोक्रोम सी उसको देगा साइटोक्रोम ए के पास, और साइटोक्रोम ए उसको देगा साइटोक्रोम ए थ्री के पास। देखो हर स्टेप में यहां पे अभी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ठीक है। देखो एकदम सिंपल, मतलब के जो सीक्वेंस है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट का, इसका मतलब है एनएडी अपना हाइड्रोजन एफएमएन को देता है, एफएमएन अपना हाइड्रोजन कोएंजाइम क्यू को देता है, और कोएंजाइम क्यू क्या करता है, उस हाइड्रोजन को आयनाइज कर देता है, उसके इलेक्ट्रॉन को फिर साइटोक्रोम के थ्रू पास करता है। फिर साइटोक्रोम ए के पास जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन वो किसको देता है, आपका कॉपर के थ्रू, यहाँ पे लिख सकते हैं कॉपर के थ्रू वो दे देता है ऑक्सीजन एटम को। हाफ ओ टू लिखना पड़ेगा क्योंकि सिंगल एटम नहीं लिख सकते। और ये हाफ ओ टू को जब ये इलेक्ट्रॉन मिलेगा थ्रू कॉपर तो बन जाएगा O two minus, oxide ion बनेगा। तो ये क्या है, देखो क्या है ये हाइड्रोजन आयन। ये हाइड्रोजन फिर क्या करेगा, मूव करेगा, और मूव जब वो करता है, जब वो मूव करता है तो वो आपका एफ वन पार्टिकल के थ्रू मूव करता है, जिससे इन दोनों के मूवमेंट की वजह से, हाँ सॉरी इधर थोड़ा सा गड़बड़ हो गई। अब ये हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन जब मीट करेंगे तो बन जाएगा आपका पानी, जल जीवन है, बन गया ना टर्मिनल पानी। अभी बोलेगा सर पानी तो बना दिया आपने, शादी करा दी, एटीपी का क्या? हाँ, अभी इसमें क्या होता है, इस पूरे स्टेप में जब हाइड्रोजन का ट्रांसफर हो रहा है, एन ए डी एच टू से जब एफ एम एन ये ट्रांसफर हो रहा है, इस ट्रांसफर में यहाँ पे पहला एटीपी बन जाता है। मतलब यहाँ पे एडीपी आएगा, वो पी को जोड़ेगा और एटीपी बन जाएगा। फिर दूसरा ट्रांसफर का जब बी सी वन में ट्रांसफर हो रहा है तब यहाँ पे दूसरा एडीपी आएगा, वो आईपी को जोड़ेगा और एटीपी बन जाएगा। और जब ए ए थ्री से ट्रांसफर हो रहा है तब तीसरा एडीपी आएगा, वो आईपी को जोड़ेगा और एटीपी बन जाएगा। मतलब देखो तीन पोजीशंस पे आपको एटीपी मिल गया, तीन पोजीशंस पे, है ना। इसका मतलब देखो क्या बोला था, अगर एन ए डी एच टू का हाइड्रोजन ट्रांसफर होता है तो तीन एटीपी बनता है, है ना, इससे प्रूव हो रहा है, इजंट इट। इसके लिए one N A D H two will yield 3 ATP molecules, तीन एटीपी मॉलिक्यूल्स बनेंगे, ठीक है। फिर बड़ा FADH2, और हमने FADH2 को क्या सुना देखा, आपको बताया था FADH2 से आपका खाली दो एटीपी बनता है। ऐसा क्यों भाई, ऐसा क्यों? क्योंकि FADH2 का जो हाइड्रोजन है वो डायरेक्टली कोएंजाइम क्यू के पास जाता है, डायरेक्टली कोएंजाइम क्यू के पास जाता है, FMN के पास नहीं जाता है। तो देखो FADH2 का हाइड्रोजन डायरेक्टली कोएंजाइम यू क्यू के पास जब जाता है, क्यू जाता है, तब देखो ये एटीपी तो नहीं बनेगा, पहला एटीपी, हाँ ये बनेगा, ये बनेगा, इसके लिए दो एटीपी बनता है। क्योंकि FADH2 का हाइड्रोजन अगर ट्रांसफर हुआ तो आपका दो एटीपी, NADH2 का ट्रांसफर हुआ तो तीन एटीपी। तो एक ग्लूकोज से टोटल NADH2 कितने हैं, दस, दस। हम लोग कैलकुलेशन होगा बाद में देखना। तो इसके लिए इंटू थ्री कर दो तो थर्टी एटीपी और टोटल दो NADH2 बनता है, तो अल्टीमेटली दो एट, चार एटीपी। तो इसके लिए दोनों से आपको टोटल मिलता है थर्टी फोर एटीपी। फिर डायरेक्ट एटीपी पहले बताया, ग्लाइकोलिसिस से दो, क्रेब्स साइकिल से दो, चार, उसमें ऐड करो थर्टी एट एटीपी का आपको मिल जाएगा व्हाट हिसाब, है ना। लेकिन थर्टी सिक्स क्यों कहते हैं वो हम लोग बाद में देखेंगे, ओके, समझा। तो यहाँ पे देखो कॉम्प्लेक्स है, हम यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स है इस ईटीएस के पांच कॉम्प्लेक्स को डिफाइन किया गया है। तो कौन कौन सा कॉम्प्लेक्स है? पहला कॉम्प्लेक्स है ये, ये फर्स्ट कॉम्प्लेक्स है। दूसरा कॉम्प्लेक्स FADH2 का कॉम्प्लेक्स, ये सेकंड कॉम्प्लेक्स। थर्ड कॉम्प्लेक्स है ये कॉम्प्लेक्स, साइटोक्रोम बी का ये थर्ड कॉम्प्लेक्स। फोर्थ कॉम्प्लेक्स है ये कॉम्प्लेक्स, और फिफ्थ कॉम्प्लेक्स जहां जहां पे एटीपी बन रहा है, एटीपी सिंथेज मतलब आपका ऑक्सीसोम, उसी को F1 पार्टिकल कहते हैं। ये आपका कॉम्प्लेक्स आपका फिफ्थ है, ओके। तो पांच कॉम्प्लेक्स को डिफाइन किया गया है, अंडरस्टूड बच्चों? तो अभी हम लोग इसको देखेंगे, ओके, थोड़ा ग्राफिकली, तो मैंने शॉर्ट में बताया। देखो अभी आप देखो ये कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू, कॉम्प्लेक्स थ्री, कॉम्प्लेक्स फोर और एटीपी बनाने वाले कॉम्प्लेक्स को कॉम्प्लेक्स फाइव कहते हैं, ठीक है। और तीन जगह पे देखो यहाँ पे प्रोटॉन्स को पंप किया जाता है। तो पहला आपका फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में, दूसरा आपका एक एनसी what third complex में, और तीसरा आपका व्हाट फोर्थ कॉम्प्लेक्स में, ओके। क्योंकि और देखो कॉम्प्लेक्स वन जो है उसमें एनएडी है, कॉम्प्लेक्स टू एफएडी का कॉम्प्लेक्स है, है ना। तो यहाँ पे पंप हो रहा है, यहाँ पे पंप हो रहा है, और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वन में पंप हो रहा है, थर्ड में पंप हो रहा है। और ये पंप मतलब या हाइड्रोजन जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स से वो इनर मेम्ब्रेन में आता है, और फिर एटीपी के थ्रू, एटीपी सिंथेसिस के थ्रू वो हाइड्रोजन के साथ वाटर के साथ जब ऐड होता है, अब ये दिखाऊंगा मैं, ओके, तब उससे वाटर बन जाता है।
चलो अब देखो ये डायग्राम आपको दिख रहा है, देखो सेम अभी जो मैंने अभी आपको बताया सीक्वेंस, एनएडी, एनएडी का हाइड्रोजन एफएमएन के पास, एफएमएन का कोएंजाइम क्यू के पास, फिर आपका साइटोक्रोम बी सी सी वन, और यहाँ पे उल्टा हो गया थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ पे सी वन है और ये सी, हाँ ठीक है। फिर cytochrome A, cytochrome A three, और लास्ट में देखो ऑक्सीजन के साथ वो जुड़ के वाटर बन जा रहा है, ठीक है। और देखो तीन जगह पे एटीपी बन रहा है, एक जब एनएडी से एफएमएन में ट्रांसफर हो रहा है, दूसरा साइटोक्रोम बी से सी वन में ट्रांसफर हो रहा है, तीसरा ए और ए थ्री के बीच में ट्रांसफर हो रहा है, है ना, इजंट it. तो एक रूट है। दूसरा अगर एफ, एफएडी ने कैप्चर किया है, देखो वो हाइड्रोजन डायरेक्टली कोएंजाइम क्यू को वैकेंसी डाल रहा है। देखो बहुत सारे रिप्रेजेंटेशन आपको मिल जाएंगे, ओके अंडरस्टूड। यहाँ पे ये जो डायग्राम है इसको भी नेक्स्ट स्लाइड पे मैं इनलार्ज करके दिखाऊंगा। ये आपका कॉम्प्लेक्स वन है, ये आपका कॉम्प्लेक्स टू, कॉम्प्लेक्स थ्री, कॉम्प्लेक्स फोर और ये कॉम्प्लेक्स what five. इसको भी इनलार्ज करके हम लोग देखेंगे, ओके। तो इस पूरे ईटीएस में आपके पांच कॉम्प्लेक्स है। तो पहला कॉम्प्लेक्स देखो ये, ओके बच्चों, तो ये पहला कॉम्प्लेक्स, ये कॉम्प्लेक्स है आपका ये एनएडी और एफएमएन में ट्रांसफर होने वाला वैकेंसी what hydrogen. दूसरा कॉम्प्लेक्स है आपका एफएडी वाला कॉम्प्लेक्स, ओके, ये कॉम्प्लेक्स एफएडी का हाइड्रोजन कोएंजाइम क्यू में ट्रांसफर करने वाला कॉम्प्लेक्स। तीसरा कॉम्प्लेक्स है आपका साइटोक्रोम बी सी वन का कॉम्प्लेक्स, ओके, ये वाला कॉम्प्लेक्स, ठीक है, जिसमें साइटोक्रोम बी का इलेक्ट्रॉन आपके साइटोक्रोम सी वन में आता है। फिर नेक्स्ट कॉम्प्लेक्स है आपका what, cytochrome A से ए थ्री वे जाने वाला कॉम्प्लेक्स, फोर्थ कॉम्प्लेक्स ये देखो ये इधर दिख रहा है। और लास्ट कॉम्प्लेक्स है आपका एटीपी बनाने वाला कॉम्प्लेक्स। तो एटीपी बनाने वाला कॉम्प्लेक्स उसी को हम लोग कहते हैं ऑक्सीसोम। ये है आपका, तो ये आपका है ऑक्सीसोम, ओके, या एफ वन पार्टिकल, ठीक है। तो देखो सारे कॉम्प्लेक्स आपको दिख रहे हैं। इसको अभी हम लेट कर देखो, इसका मतलब हाइड्रोजन देखो एनएडी से अगर हाइड्रोजन आया तो डायरेक्टली कॉम्प्लेक्स किसमें जाएगा, थ्री में जाएगा, मतलब वो साइटोक्रोम बी सी वन को जाएगा थ्रू कोएंजाइम क्यू। तो कोएंजाइम क्यू जो है, कोएंजाइम क्यू वो एक middle man, coenzyme Q and आपका cytochrome C, they are mobile, मतलब मूव करने वाले मोबाइल कॉम्प्लेक्सेस है, ओके। तो साइटोक्रोम क्यू क्या करता है, वो एनएडी का हाइड्रोजन आपका साइटोक्रोम बी तक पहुंचाता है और एफएडी का भी हाइड्रोजन वो साइटोक्रोम बी के साथ पहुंचाता है। और साइटोक्रोम सी का काम क्या है, साइटोक्रोम बी सी वन का इलेक्ट्रॉन वो साइटोक्रोम सी ए थ्री तक पहुंचाता है, ओके। वो इस डायग्राम में आपको अभी मैं इनलार्ज करूंगा तो आपको दिखेगा, ओके। चलो ये इनलार्ज किया अभी, हम्म, चलो ये देखो बच्चों, यहाँ पे NADH2 का हाइड्रोजन। अभी इसमें ये एक चीज आपको अभी समझनी है, ये हो गया आपका मैट्रिक्स, दिस इज मैट्रिक्स। अभी ये नहीं चलेगा, देखो ये मैट्रिक्स वाला हिस्सा है, मतलब ये माइटोकॉन्ड्रिया का इनर सरफेस, ये है आपका इनर मेम्ब्रेन और ये है आपका दो मेम्ब्रेन का बीच का स्पेस। तो यहाँ पे देखो हाइड्रोजन को पहले इनर मेम्ब्रेन में डालते हैं, बाद में उसको एटीपी सिंथेसिस के थ्रू अंदर वापस लाते हैं। तो इस मूवमेंट की वजह से एनर्जी रिलीज होती है। तो अभी देखो इससे देखते हैं हम लोग, देखो तो यहाँ पे क्या देखो, तो सारे हाइड्रोजन एनएडी ने जो भी हाइड्रोजन कैप्चर किया उसको वो यूबिक्विनॉन के थ्रू पहुंचा देता है आपके what, cytochrome C के पास, है ना, बीसी के पास। और साइटोक्रोम सी से वो जाता है किसके पास, साइटोक्रोम ए ए थ्री के पास। और इसको लाने वाला कौन सा है, देखो साइटोक्रोम सी, साइटोक्रोम सी उसको लेके जाएगा, ठीक है। और इस प्रोसेस में क्या होता है कि हाइड्रोजन ट्रांसफर हो जाता है अंदर की तरफ, है ना। फिर अगर कॉम्प्लेक्स सीक्वेंसी टू की बात करेंगे तो ये आपका आपको कौन सा एफएडी, एफएडी भी नहीं अगर हाइड्रोजन कैप्चर किया वो भी किसको देगा, कोएंजाइम क्यू के पास। कोएंजाइम क्यू उसको फिर साइटोक्रोम बी सी वन के पास पहुंचा के फिर आपका इधर ऐसा है, है ना। यानी कि देखो ये एनएडी, एनएडी का ट्रांसपोर्ट देखो मूवमेंट, देखो मेरा मूवमेंट इधर से ट्रांसफर होके वो किसके पास जाता है, ये साइटोक्रोम बी सी वन के पास। कौन लेके जाता है, यूबिक्विनॉन। वहां से फिर आपका साइटोक्रोम ए थ्री के पास और वहां से फिर आपका व्हाट, एटीपी सिंथेसिस होता है। ओके, अंडरस्टूड और बच्चों। और साइटोक्रोम आपका है जो कॉम्प्लेक्स टू है आपका एफएडी, वो आपका देगा ऐसा जाएगा और फिर ऐसा आएगा, ठीक है, अंडरस्टूड। यानी कि देखो फिर से हाथ का मूवमेंट देखो, तो एनएडी का हाइड्रोजन जो है वो आपका एफएमएन के पास जाएगा, एफएमएन से जाता है यूबिक्विनॉन, वो मोबाइल है देखो वो मूव कर रहा है, और वो साइटोक्रोम बी सी वन को दे देता है। सी वन से वो इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम सी लेके जाता है आपके ए ए थ्री के पास, है ना, जिसके पास कॉपर है। और ये कॉपर का इलेक्ट्रॉन अल्टीमेटली ऑक्सीजन को मिलता है, यहाँ पे ऑक्सीजन है जिससे वो आयनाइज होता है। तब तक ये जो हाइड्रोजन है इसको कंबाइन कर देता है, हाइड्रोजन आता है और वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके क्या है, वाटर बन जाता है। ओके, चलो अब ये आपका देखो समरी चार्ट है, कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू, कॉम्प्लेक्स थ्री, कॉम्प्लेक्स फोर, कॉम्प्लेक्स फोर में क्या क्या है। और ये है वो एफ वन पार्टिकल, देखो सेम ये जो ब्लू वाला लाइन है वो ये है, ये आपका मेम्ब्रेन, ओके, इसका बाहर वाला साइड, ये मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स वाला साइड है। तो एफ जीरो पार्टिकल वो टनल की तरह काम करता है। तो जब हाइड्रोजन उससे मूव करता है, ये मोमेंट है, हाइड्रोजन जब मूव करता है तो यहाँ पे वाटर बन जाता है, और इस प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होता है उसी से एटीपी बन जाता है। क्या बन जाता है, एटीपी। ओके बच्चों, चलो, तो ऑक्सीसोम एंड एटीपी सिंथेसिस, उसको थोड़ा डिटेल में यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, ओके, पढ़ लेते हैं। तो energy release during ETS is utilise to synthesize ATP by ATP synthase, वही आपका कॉम्प्लेक्स पाए। तो एटीपी सिंथेस के दो मेजर कंपोनेंट है, एफ वन पार्टिकल, ये है आपका एफ वन पार्टिकल, ये एफ वन पार्टिकल है, एक मिनट, ये है F one particle, this is nothing but ATP synthase. चलो मैं यहां पे दिखा देता हूं एटीपी सिंथेस, इसको हेड भी कहते हैं, इजंट it. फिर मेम्ब्रेन के साथ जो पार्टिकल अटैच्ड है, मेम्ब्रेन के साथ जो पार्टिकल अटैच्ड है, ये, ये टनल प्रोटीन है, इसको एफ जीरो पार्टिकल कहते हैं। ये है एफ जीरो पार्टिकल, ओके, जिसका काम है हाइड्रोजन को मूव करना, ओके, एफ जीरो। और दोनों को कनेक्ट करने के लिए देयर इज ए स्टॉक, ये स्टॉक है जो एक्चुअली तीन पार्टिकल्स का बनता है स्टॉक, वो कनेक्शन का काम करता है। तो होता है क्या कि जो भी हाइड्रोजन चले गए अंदर, मतलब आपके इनर मेम्ब्रेन में, inner you can see membrane space में, वो ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, ओके, उसको ट्रांसपोर्ट कर देते हैं ऐसे। और ये हाइड्रोजन जो यहाँ पे you can see release हुआ, ये फिर किसके साथ जुड़ेगा, ये जुड़ेगा ऑक्सीजन के साथ, जिससे वाटर बन जाता है। तो यहाँ पे ये हाइड्रोजन जो है ऑक्सीजन के साथ जुड़ के वाटर बन जाता है, ओके, तो वाटर भी बन गया। और आपका इससे जो एनर्जी रिलीज होता है उससे आपका एटीपी बन रहा है। देखो यहाँ पे एटीपी बन रहा है, ADP combines with ATP to form what, combines with inorganic phosphate to form what, ATP बन रहा है, ठीक है। चलो यही पॉइंट दिया हुआ है। तो F one is a head piece, जो मेम्ब्रेन प्रोटीन है, पेरिफेरल मेम्ब्रेन प्रोटीन, जो एटीपी सिंथेसाइज करता है, और F zero integral membrane protein है, जो टनल प्रोटीन है, जो helps, it helps to pass the hydrogen so that it can combine with oxygen. और इस प्रोसेस में देखो ऑक्सीजन भी बन, वाटर भी बन रहा है, इसके लिए वाटर बनना मतलब आपका टर्मिनल ऑक्सीडेशन, यानी उस हाइड्रोजन को देखो प्यार से अपने ऑक्सीजन के पास पहुंचा दिया, और आप यहाँ पे एटीपी बना रहे हो, जिसके लिए हाइड्रोजन को आपको एक क्या करना पड़ा, मूव करना पड़ा, इसके लिए इसको ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन कहते हैं। यानी कि हाइड्रोजन रिमूव करके आपने क्या है, एटीपी जनरेट कर लिया है। ओके बच्चों, तो ये सारे देखो ये आपके नोट्स के पॉइंट्स है। ओके, चलिए अभी सिग्निफिकेंस देखते हैं। तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है, इससे सबसे ज्यादा एनर्जी जनरेट होता है नेचुरली, सबसे ज्यादा 34 एटीपीस, 34 एटीपीस जनरेट हो जाएगा बच्चों। Okay, out of total 38 ATP. Okay, तो इससे देखो कोएंजाइम्स तैयार होते हैं, एनएडीएच वापस बन जाता है, एफएडी वापस बन जाता है, ताकि वो और दूसरे हाइड्रोजन को लेके आए। Okay, and it also provides water molecule, जो क्रेब्स साइकिल में दो स्टेप में यूज होता है, हाइड्रेशन के लिए यूज किया जाता है। ओके, So it releases energy in a step by step manner. वही स्टेयर केस में जो मैंने आपको बताया था, यानी कि एनर्जी को आप डायरेक्ट रिलीज करने से अच्छा है उसको स्टेप बाय स्टेप रिलीज करो ताकि it will be utilize more efficiently. Okay, जैसे अगर आपके पास पैसा है, आप उसको एक ही पर्सन को दोगे तो इंटरेस्ट कम आएगा, आप उसको अगर 10 लोगों में बांटोगे तो हर एक से ज्यादा इंटरेस्ट आप ले सकते हो। ओके, चलिए अब देखते हैं एटीपी का बैलेंस शीट। तो देखो ये वो टेबल है, तो क्या है इधर, तो जहां जहां पे एटीपी बनता है, ओके, कहां कहां पे एटीपी बनता है, तो आपके देखो सारे steps, glycolysis, acetylation, Krebs cycle. अभी एटीपी दो तरीके से बनता है, डायरेक्टली जिसको मैंने पहले ही बताया था आपको, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, तो टोटल 4 एटीपी डायरेक्टली बनता है, और फिर by oxidative phosphorylation by ATS उसमें 34 एटीपी बनता है। देखो मैंने इसको तीन चार बार जगह, तीन चार बार अलग अलग जगह पे बताया है। तो टोटल 38 एटीपी है। 38 एटीपी का अल्टीमेटली कैलकुलेशन कैसे है, लेकिन 36 भी क्यों कहते हैं वो नीचे लिखा हुआ है। देखो ग्लाइकोलिसिस, ध्यान देखो, ग्लाइकोलिसिस में डायरेक्ट एटीपी जो बनता है एक्चुअली 4 बनता है, लेकिन 2 एटीपी यूज हो रहा है, इसके लिए गेन जो है वो आपका खाली 2 एटीपी का होता है, तो नेट गेन यहाँ पे 2 एटीपी का है। एसिटिलेशन में डायरेक्ट एटीपी कहीं पे भी नहीं बनता है। हाँ, क्रेब्स साइकिल में दो जगह पे, सॉरी एक पोजीशन पे जीटीपी बनता है जिसको फिर एटीपी में कन्वर्ट कर देते हैं, तो यहाँ पे भी डायरेक्ट एटीपी 2 बना, तो total direct ATP during complete oxidation of glucose is 4 ATP. ठीक है, तो ये हो गया डायरेक्ट। इसमें से भी देखो दो, ये तो गारंटी, ये सबसे गारंटी है, ग्लाइकोलिसिस से 2 एटीपी बनता ही है, तो अगर क्रेब्स साइकिल हुआ तो 2 एटीपी और बनेगा वाया जीटीपी। ओके, नाउ फिर इनडायरेक्ट एटीपी बनता है थ्रू ईटीएस या ईटीसी बोलो बच्चों, तो वो बनता है या तो NADH2 के थ्रू, नहीं तो आपका FADH2 के थ्रू। और ये कैलकुलेशन आपको मालूम है, एक NADH2 से आपका 3 एटीपी बनेगा और एक FADH2 से 2 बनेगा। तो 2 NADH2, देखो ग्लाइकोलिसिस में 2 NADH2 बनता है, उसको माइटोकॉन्ड्रिया में ट्रांसफर करते हैं, और माइटोकॉन्ड्रिया में जाने के बाद उससे आपका 6 एटीपी बन जाएगा। फिर एसिटिलेशन से 2 NADH2 बनता है, into 3 6 ATP. Krebs cycle में 3 स्टेप में NADH2 और एक स्टेप में FADH2 बनता है। अभी आप बोलोगे 6 कैसे आ गया, क्योंकि एक ग्लूकोज से 2 क्रेब्स साइकिल होते हैं, तो 6 NADH2 तो टोटल 18 एटीपी, 2 FADH2 से 4 एटीपी, तो टोटल कितने एटीपी बन गए, इनडायरेक्ट 34। फिर अगर हर प्रोसेस का एटीपी देखेंगे तो देखो ग्लाइकोलिसिस से 2 एटीपी डायरेक्ट, 6 ATP indirect, total ATP 8। Acetylation से डायरेक्ट एटीपी नहीं बन रहा है, 6 एटीपी इनडायरेक्ट बन रहा है, 6 एटीपी का गेन। और क्रेब्स साइकिल में सबसे ज्यादा, उसमें 2 एटीपी डायरेक्ट और आपका 24 एटीपी इनडायरेक्ट बन रहा है। तो आप सबको कैलकुलेट करोगे तो आपका टोटल लास्ट में बॉटम कॉर्नर में 38 एटीपी ही ऐड होता है। अब इसका मतलब यहाँ पे है कि आपका क्रेब्स साइकिल कितना होता है, 1 ग्लूकोज से आपका दो क्रेब्स साइकिल होता है। तो जो भी कैलकुलेशन यहाँ पे है, ये सारा कैलकुलेशन जो है ये आपका एक ग्लूकोज के कंप्लीट ऑक्सीडेशन का किया गया है, एक ग्लूकोज के कंप्लीट ऑक्सीडेशन का, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ 36, कुछ बुक में 36 क्यों दिया हुआ है, क्योंकि जनरली दो एटीपी मॉलिक्यूल को यूज करना पड़ता है। ये ग्लाइकोलाइसिस जो है साइटोप्लाज्म में हो रहा है, तो साइटोप्लाज्म में जो ये NADH2 बनता है इसको माइटोकॉन्ड्रिया में ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक NADH2 को माइटोकॉन्ड्रिया में लाने के लिए एक एक एटीपी खर्च होता है। तो इसके लिए दो एटीपी अगर उसके हिसाब से इधर कैंसिल कर दें तो अब आपका फिर नेट गेन आपका 36 एटीपी होता है। ओके, अंडरस्टूड। तो इस तरह वो 36 एटीपी का वैल्यू दिया हुआ है। चलिए अभी इसमें भी देखो जो मैंने शुरुआत से बताया था उसका ये पॉइंट है भाई कि ये जो पूरा कैलकुलेशन है ये कैलकुलेशन इसी आधार पे है कि सेल खाली ग्लूकोज यूज कर रहा है, है ना, अंडरस्टूड, कोई दूसरा मॉलिक्यूल यूज नहीं कर रहा है। ओके, और ये सारे स्टेप जो है सीक्वेंस में हो रहे हैं। ओके, उसी के पॉइंट्स दिए हुए, और कोई भी इंटरमीडिएट किसी दूसरे प्रोडक्ट को बनाने के लिए यूज नहीं किया जा रहा है, तब जाके ये सारे कैलकुलेशंस होते हैं। ओके, लेकिन ऐसा पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि एक सेल जो है एक टाइम में बहुत सारे रिएक्शंस कर रहा होता है, तो अल्टीमेटली परफेक्टली 38 जो एटीपी जनरेट नहीं होता है, कम ज्यादा हो सकता है क्योंकि कार्बोहाइड्रेट भी यूज हो रहा है, साथ में प्रोटीन भी थोड़ा सा यूज हो रहा है, फैट भी थोड़ा सा यूज हो रहा है, है ना, अंडरस्टूड। और एटीपी भी जो प्रोड्यूस होता है उसको दूसरे काम के लिए यूज किया जा रहा है। ओके, तो इसके लिए सारे calculation are useful to appreciate. तो ये कैलकुलेशन जो किया है हमने इसके लिए, ताकि ये इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस है वो यही मेन रिएक्शन है, इसके लिए हम लोगों ने इस टाइप से क्या है एक्सप्लेन किया है एटीपी जनरेशन का आपका बैलेंस शीट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो मैंने बताया कि Respiration को एम्फीबोलिक पाथवे भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें दोनों टाइप के रिएक्शंस होते हैं, एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक। मेन रिएक्शन तो एनाबॉलिक है, और सॉरी कैटाबॉलिक है, लेकिन इसी रिएक्शन के जितने भी आपके इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स हैं उनसे भी कुछ नए प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। ओके, तो respiratory pathway is used by cells for breakdown of respiratory substrate, इसके लिए वो कैटाबॉलिक है। और रेस्पिरेटरी इंटरमीडिएट जो है they are produce to, uh, use to produce other metabolites, इसके लिए जो सेकंड पॉइंट है इसके लिए ये हो गया आपका कैटाबॉलिक इवेंट, और कुछ कंपाउंड जो है वो आपका एनाबॉलिज्म के लिए यूज किया जाता है। और इन सारे प्रोसेस में फिर एम्फीबोलिक पाथवे एक्चुअल कौन है, क्रेब्स साइकिल है, क्योंकि पहले बताया क्रेब्स साइकिल जो है उसमें सारे ब्रेकडाउन प्रोसेस क्या होता है, कनेक्ट होता है, और क्रेब्स साइकिल से ही इंटरमीडिएट की वजह से बहुत सारे प्रोसेस, नए प्रोसेस, फॉर्मेशन टाइप के प्रोसेस क्या होता है, स्टार्ट होते हैं। ओके, तो वेरियस रिएक्शंस जो होते हैं उससे स्टेप बाय स्टेप क्या है यूज होता है। उसमें मिडल मैन कौन है, एसिटिल पार्ट है, क्या है, एसिटिल कोएंजाइम ए। तो एसिटिल कोएंजाइम ए को यूज किया जा सकता है। जैसे यहाँ पे देखो फैटी एसिड बनेगा, ग्लूटामिक एसिड बनेगा, एस्पार्टिक एसिड बनेगा, जो आपका सक्सिनिल कोएंजाइम ए उससे एस्पार्टिक एसिड बनता है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड से आपका ग्लूटामिक एसिड बनता है, है ना। इसके लिए क्रेब्स साइकिल को एम्फीबॉलिक पाथवे। तो ये आपका अगर क्वेश्चन आ गया, गिव रीजन आ गया, गिव रीजन जी आर, तो आप ये आंसर लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो तो कैटाबॉलिक रोल देखो, फैट को फैटी एसिड में कन्वर्ट करते हैं, प्रोटीन को अमीनो एसिड में कन्वर्ट करके आपके एसिटिल कोएंजाइम ए या पायरुविक एसिड के द्वारा क्रेब्स साइकिल में एंटर किया जाता है। और ये आपको देखो टेक्स्ट बुक के हिसाब से ये चार्ट देखना है जो मैंने पहले भी दिया था। कार्बोहाइड्रेट से सिंपल शुगर बनता है, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, फिर पागल ढैप बनता है, पायरुविक एसिड बन गया, एसिटिल कोएंजाइम ए, एसिटिल कोएंजाइम ए क्रेब्स साइकिल में जुड़ जाता है, ठीक है। ये तो हो गया आपका मेन पाथवे। लेकिन अगर प्रोटीन बना, प्रोटीन यूज करना है तो उसके पहले अमीनो एसिड, उस अमीनो एसिड में से देखो अमोनिया को निकालना पड़ता है, याद रखना, उसमें से अमोनिया को निकाल देना पड़ता है और तब जाके उसको फिर आप पायरुविक एसिड में कन्वर्ट कर सकते हो, या कुछ केस में वो डिपेंडिंग होगा कि वो अमीनो एसिड किससे जुड़ता है, उसको क्रेब्स साइकिल के किसी भी एसिड के साथ एक ऐसे कनेक्ट किया जा सकता है, ओके। फिर फैट अगर है तो उसका फैटी एसिड जो है वो एसिटिल कोएंजाइम में कन्वर्ट होगा, और अगर ग्लिसरॉल बना तो उसको पहले ढैप में कन्वर्ट करते हैं, ढैप में कन्वर्ट किया तो फिर उसको फिर आपका पागल में कन्वर्ट करना पड़ता है, ग्लिसरल्डिहाइड मतलब पागल में कन्वर्ट करते हैं, तब जाके वो क्रेब्स साइकिल के साथ कनेक्ट हो जाता है। तो इसके देखो जितने भी तीन मेन मॉलिक्यूल्स है, carbohydrate main source, fat rich source और प्रोटीन आपका लास्ट सोर्स, वो सब अल्टीमेटली देखो आपके इसी जगह पे कनेक्ट होते हैं, मतलब क्रेब्स साइकिल के साथ ही कनेक्ट होते हैं। और क्रेब्स साइकिल में ही जितने भी केमिकल्स बनते हैं उनमें बहुत सारे केमिकल दूसरे प्रोसेस के लिए भी यूज किया जाता है या दूसरे मेटाबॉलिक मॉलिक्यूल्स को बनाने के लिए यूज होते हैं, इसके लिए वो एनाबॉलिक प्रोसेस कहलाता है। अभी तो यहाँ से जो ऊपर से जो प्रोसेस हो रहा है ये सब के सब आपके कैटाबॉलिक है एक्टिविटीज है, सब कैटाबॉलिक है। लेकिन क्रेब्स साइकिल से जो भी बाकी के इंटरमीडिएट्स प्रोड्यूस होते हैं वो सब एनाबॉलिक प्रोसेस होते हैं, ओके। चलिए तो इसके देखें अब ये स्टेप बाय स्टेप ऑक्सीडेशन की क्यों जरूरत पड़ती है उस पर थोड़ा सा विचार कर लेते हैं, ओके। क्योंकि इससे एडवांटेज क्या होता है कि स्टेप बाय स्टेप रिलीज से क्या हो गया, बॉन्ड एनर्जी जो है, ओके, वो धीरे धीरे क्या होता है रिलीज होती है, ओके। एक झटके से अगर आप किसी मॉलिक्यूल को तोड़ दोगे, कंप्लीटली तोड़ोगे, बहुत ज्यादा एनर्जी you can see release हो जाएगा, जिससे एटीपी बनने का चांस फिर कम हो जाएगा और सेल डैमेज होगा, ओके। तो एंजाइम की एक्टिविटी के लिए अल्टीमेटली आपको स्पेसिफिक कंपाउंड्स चाहिए, ओके। तो आपको उनको कंट्रोल भी करना है कि जितने ज्यादा स्टेप्स हो गए उतना ज्यादा कंट्रोल किया जा सकेगा, ओके। और फिर जो इंटरमीडिएट्स बनेंगे, जितने ज्यादा इंटरमीडिएट बनेंगे उतना ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि आप ज्यादा से ज्यादा चीजें बना सकते हो। जैसे तो दूध, दूध से आप डायरेक्टली घी बनाओ तो फिर तो गड़बड़ है। देखो दूध से क्या है, दही बनता है, दही का ताक, ताक छाछ जो है, छाछ से उसका मक्खन, मक्खन से घी बनता है। तो जितने ज्यादा स्टेप्स होंगे उतने ज्यादा वैरायटी मिल जाएगा आपको कंपाउंड्स का, और सेल फिर इन चीजों को फिर यूटिलाइज करता है अलग-अलग पर्पस के लिए, है ना। तो इसके लिए स्टेप बाय स्टेप से एनर्जी भी स्टेप बाय स्टेप रिलीज होता है, सेल का डैमेज नहीं होता है, ये भी एक चीज है।
चलो अब ये कुछ चीजें हैं, फर्मेंटेशन ऑफ एरोबिक Respiration का डिफरेंशिएट दिया हुआ है। ओके, ये आपको दिख रहा है अभी इधर। ओके, तो फर्मेंटेशन मतलब एनारोबिक Respiration, इसमें पार्शियल ब्रेकेज होता है, ब्रेकेज होता है, एटीपी दो ही बनता है और एनएडीएच को स्लोली ऑक्सीडाइज किया जाता है। एरोबिक Respiration में ज्यादा फास्ट ऑक्सीडेशन होता है बाय ईटीएस। ओके, और नेट गेन देखो thirty eight, thirty eight, अ, थर्टी सिक्स किसके हिसाब से, क्योंकि हमने वो कैलकुलेशन किया है कि एनएडीएच टू को आपके साइटोप्लाज्म से ग्लाइकोलिसिस में जो बनता है उसको आपको माइटोकॉन्ड्रिया में ऐड करना है। ठीक है, अब देखो कुछ रिएक्शंस दिख रहे हैं जिसमें आपको कैलोरीफिक वैल्यू, कितना कैलोरीफिक वैल्यू जनरेट होता है वो दिया है। ओके, और फिर पायरुविक एसिड के टाइम पे, बनने के टाइम पे आपको दो एजेंट्स और चाहिए, लिपोइक एसिड और थाइमिन पायरोफॉस्फेट, मतलब आपका विटामिन बी वन चाहिए, पायरोफॉस्फेट, टीपीपी कहते हैं। तो ये देखो नीट वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आपका एसिटिलेशन के लिए आपको तीन agents, okay, magnesium, TPP, thiamine, vitamin B का वो कॉम्प्लेक्स है, और यह इथाइल अल्कोहल मतलब आपका एनारोबिक Respiration, तो उसका देखो एनर्जी लेवल बहुत कम उसमें रिलीज होता है। ओके, चलो अब नेक्स्ट is आपका रेस्पिरेटरी कोशेंट। अभी सेल क्या यूज कर रहा है, कार्बोहाइड्रेट यूज कर रहा है, फैट यूज कर रहा है, प्रोटीन यूज कर रहा है, ऑर्गेनिक एसिड यूज कर रहा है, इसको कैसे चेक करेंगे? तो उसके लिए एक simple you can see what आपका, अ, मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। उसके लिए आपको खाली ये देखना है कि वो प्लांट है ना उस समय नेचुरली कितना कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहा है और कितना ऑक्सीजन यूज कर रहा है। Okay, so the volume of carbon dioxide release to volume of oxygen consumed in respiration, उसको रेस्पिरेटरी कोशेंट कहते हैं, रेस्पिरेटरी रेशियो कहते हैं, सिंपल आर क्यू। तो R Q is equal to carbon dioxide upon oxygen, simple. और हर टाइप का जब रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट यूज करते हैं तो उससे अल्टीमेटली अलग-अलग रेशियोज आते हैं और ये बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। ओके, तो डिपेंड <coughs> तो depends upon the type of respiratory substrate कि आपका जो सेल है वो कौन सा रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट यूज कर रहा है। हमने बताया कि हमने जो भी कैलकुलेशन किया था वो ये समझ के किया था कि खाली ग्लूकोज यूज किया जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। एक समय में जो सेल है, हो सकता है जिस सेल में ग्लूकोज नहीं है वो फैट यूज कर रहा होगा, या जिसके सेल, अ, के पास कैसे मैकेनिज्म नहीं है शायद वो प्रोटीन यूज कर रहा होगा। ओके, तो हर सेल का आर क्यू डिफरेंट हो सकता है। ओके, तो आर क्यू ऑफ कार्बोहाइड्रेट अगर एरोबिक Respiration होगा तो वन है, एनारोबिक है तो इंफिनिटी है, प्रोटीन के लिए 0.9 और फैट यूज कर रहा है तो 0.7, और ऑर्गेनिक एसिड अगर यूज करेगा तो एक से ज्यादा हो जाता है आर क्यू वैल्यू। ओके, तो इस पे आपको क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे आपको मालूम पड़ेगा, यानी कि आप प्लांट, एक पर्टिकुलर प्लांट या ऑर्गेनिज्म या टिश्यू का रेस्पिरेटरी एक ऐसी प्रोसेस चेक कर रहे हो, मतलब वो कितना कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहा है, कितना ऑक्सीजन यूज कर रहा है, तो अगर उसका वॉल्यूम से आप कंपेयर करके आपको 0.9 वैल्यू मिल रहा है, मतलब वो सेल प्रोटीन यूज कर रहा है, स्टार्वेशन पीरियड चल रहा है उसका। ओके, सो तो और so in living organism respiratory substances एक से ज्यादा यूज किए जाते हैं, तो प्योर प्रोटीन या फैट कभी यूज नहीं किया जाता है, यानी कि खाली फैट खाली प्रोटीन कभी यूज नहीं करते हैं, कार्बोहाइड्रेट के साथ यूज किया जाता है। इसके लिए बोला थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट वाला 65 टू 80% कार्बोहाइड्रेट, फिर आपका 5 टू 10% आपका प्रोटीन और 15 टू 20% आपका फैट यूज करता है सेल नॉर्मली। ओके, चलो अभी देखो ये है आपका you can see text book के हिसाब से, ये आर क्यू वैल्यू उधर 1 क्यू आया, ग्लूकोज ऑक्सीजन मतलब ये aerobic respiration, this is aerobic respiration, ये एरोबिक Respiration है। भाई क्या हो गया, एरोबिक Respiration में आपका देखो एक ग्लूकोज, 6 ऑक्सीजन और 6 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहा है, इसके लिए सिक्स अपॉन सिक्स हो गया 1 यूनिटी। देखो इसको कहते हैं हम लोग यूनिटी, एक ऐसा भी आ सकता है नीट लेवल के जो बच्चे हैं यूनिटी कहते हैं। अगर कोई भी रेशियो में आपको वैल्यू 1 मिलता है मतलब यूनिटी है। फिर आप तो फैटी एसिड, ये फैटी एसिड का दिया हुआ है, तो आपको कोई भी दूसरा फैटी एसिड का ऐसा रिएक्शन देंगे, आपको खाली देखना है भाई कितना कार्बन डाइऑक्साइड है, कितना ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन फैट को यूज करने के लिए ज्यादा ऑक्सीजन लगता है, तो आर क्यू वैल्यू जनरली क्या होगा, कम हो जाएगा, तो फैट का 0.7। फिर देखो <clears throat> आपका मैलिक एसिड, एसिड यूज कर रहे हैं, मैलिक एसिड यूज कर रहे हैं, तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा है और ऑक्सीजन कम यूज हो रहा है, तो 1.3 मतलब मोर देन 1 हो गया है ना, ऑर्गेनिक एसिड, इजंट इट। और देखो ये हो गया आपका व्हाट, अगर ग्लूकोज यूज किया जा रहा है, ओके, और मैलिक एसिड बन रहा है, और इसमें देखो ऑक्सीजन जो अपना कार्बन डाइऑक्साइड अगर रिलीज नहीं हुआ, खाली ऑक्सीजन अगर यूज हो गया तो फिर देखो जीरो हो जाएगा अभी। ओके, ये तब होता है। तो कुछ केस में क्या होगा, आपका ऑक्सीजन जो है वो ज्यादा यूज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं होता है। ओके, ऐसा तब उसका वैल्यू जीरो आ जाएगा। ओके, चलो अब लास्ट हम लोग देखते हैं सिग्निफिकेंस। चलो बिफोर एंडिंग, तो ये पार्ट कॉम्प्लीमेंट्री है, ये भी अलग से क्वेश्चन आ सकता है कि Respiration का फायदा क्या है। तो Respiration की वजह से जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसी एनर्जी से सेल के सारे बाकी के रिएक्शंस होते हैं, जिससे आपका देखो carbohydrate, protein, fat, lipid, vitamin, pigments वगैरह सब यू कैन सी व्हाट बनते हैं, यानी कि ब्रेक भी होते हैं, बनते भी है। ब्रेकडाउन रिएक्शन की वजह से जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसे सेल यूज करता है दूसरे प्रोसेस के लिए। इसी से cell division, growth, repair, replacement, हर एक्टिविटी जो है उसके लिए जो एनर्जी है Respiration से ही आती है। ओके, फिर क्रेब्स साइकिल के जो इंटरमीडिएट है उससे अलग अलग दूसरे मॉलिक्यूल्स, जैसे आपको एस्कॉर्बिक एसिड चाहिए, आपको मैलिक एसिड चाहिए, वो बन रहा है, मैलिक एसिड डायरेक्टली भी यूज हो रहा है, बाद में आपको ग्लूटामिक एसिड चाहिए, विटामिन, वो बन रहा है, एस्पार्टिक एसिड बन रहा है, वो बन रहा है, है ना। फिर आपको फैटी एसिड एसेंशियल वो बन रहे हैं। फिर फोटोसिंथेसिस के साथ मिलके ये कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन के लेवल को बैलेंस करता है। ये आपने फोटोसिंथेसिस में पढ़ा, फोटोसिंथेसिस में ये पढ़ा था कि फोटोसिंथेसिस Respiration के साथ मिलके इन्वायरमेंट के कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन को बैलेंस करता है। यहाँ पे उल्टा पॉइंट्स हो गया। फिर एनारोबिक Respiration जिसको फर्मेंटेशन कहते हैं, ये इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि बहुत सारी चीजें देखो आपका बेकरी में, डेयरी इंडस्ट्री में, डिस्टिलरी में, अल्कोहल जहाँ पे बॉटलिंग होती है, शरबत वगैरह बनाए जाते हैं, ड्रिंक्स बनाए जाते हैं, okay, flavours you can see, okay, scent वगैरह, लेदर इंडस्ट्री में, पेपर इंडस्ट्री में। फिर आपको ऑर्गेनिक एसिड चाहिए, सिट्रिक एसिड चाहिए ना आपको, ओके, मतलब आर्टिफिशियल स्वीटनर, विटामिन्स वगैरह सब, एंटीबायोटिक्स, इस सब के लिए फर्मेंटेशन रिएक्शन को कंट्रोल तरीके से किया जाता है using a particular micro organism और even certain plants and animal body as a bioreactor. और हम लोग अभी एक जीन लेवल पे जाएंगे, बायोटेक्नोलॉजी जाएंगे तो मॉडिफाई करके हम लोग प्रोडक्ट्स को चेंज कर सकते हैं, ओके। फिर एनर्जी और Respiration, इससे हम लोग इनसॉल्युबल सब्सटेंस को सॉल्युबल, मतलब डाइजेशन से रिलेटेड है। फिर आपका लास्ट जो हीट एनर्जी है जो Respiration से रिलीज होती है, उसी से बॉडी टेम्परेचर मेंटेन होता है। ओके बच्चों, with this we have completed the chapter of Respiration in what Plants. I hope you can see you have understood concept. तो जो भी कंसेप्ट आपको नहीं समझा कंसेप्ट तो थोड़ा सा पीछे जाइए, वापस यू कैन सी व्हाट आप उस पॉइंट को या उस टॉपिक को वापस रिवाइज कर लीजिए। ओके, तो मैंने कुछ यहाँ पे टेबल्स वगैरह भी दिए थे, ओके अंडरस्टूड, जिसको भी आप यूज कर सकते हो। तो इसमें कुछ चीजें मैंने आपको नीट लेवल का भी बताया, because if you are aspirant of NEET तो these are some of the important things जो नीट में आया आता है। ओके अंडरस्टूड, तो आप अपने हिसाब से नेचुरली जो भी कंटेंट है उसका आप ले सकते हो स्क्रीनशॉट। ओके, क्योंकि यूट्यूब पे है तो you can take the screenshot and make your notes. जितना नोट्स आप खुद हाथ से बनाओगे उतना आपके लिए बहुत ज्यादा यू कैन सी व्हाट फायदेमंद होगा। ओके बच्चों, तो with this we will end the session today. Okay, and in where you can see coming, you can see week I will be coming with next chapters very soon. Okay, tab tak you can see God bless you and have a nice day and be very very you can see what careful about corona. Take all the precautions bachcho, okay, because we know the conditions are actually are very scary in some places. So take care bachcho, and you can see what God bless you. Bye bye bachcho, take care.
Eduhap, India's online learning hub. Download the app now.